Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक एंड बियॉन्ड सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट आप लोगों तक एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट अगर आपने देखना है तो उसके लिए या तो आपको किसी तरीके की कोई फीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा Magnet Brains पर नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग ना सिर्फ अपने एग्जामिनेशन में अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें, बट साथ ही साथ आपके सब्जेक्ट्स की अंडरस्टैंडिंग और कंसेप्ट की क्लैरिटी अच्छी डेवलप हो, आपका उन सब्जेक्ट्स में और फर्दर इंटरेस्ट डेवलप हो और आप फर्दर उनमें हायर स्टडीज़ के लिए जाएँ, उनमें अच्छे करियर्स बनाएं, अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें और देश की तरक्की और उन्नति में आप लोग भी अपना एक योगदान दें, आपका भी अपना एक कॉन्ट्रीब्यूशन हो। यही Magnet Brains का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। एंड इसी नोट पर हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। तो आज का जो हमारा सेशन है इसमें हम लोग हमारी क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री, इसकी जो हमारी पहली किताब है themes in Indian history part one, उसके लास्ट चैप्टर या फिर थीम नंबर फोर या फिर चैप्टर नंबर फोर बोल लीजिए, जिसका नाम है thinkers beliefs and buildings, इसके NCERT Solutions को डिस्कस करेंगे। ये पूरा का पूरा चैप्टर हम लोग डिटेल में डिस्कस कर कर खत्म कर चुके हैं। इसके डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन वीडियोस, इसके वन शॉट रिवीजन वीडियो और इसके एमसीक्यूज वगैरह को अपलोड किया जा चुका है। जिन बच्चों ने नहीं देखा तो आप जाकर इसको वहां से देख सकते हैं और इसकी मदद से जो है आप इस चैप्टर को खत्म कर सकते हैं। बाकी हम लोगों ने इसको डिटेल में पढ़कर खत्म किया है। तो अब इसका वो सारा का सारा नॉलेज जो हम लोगों ने गेन किया है, उस नॉलेज के ऊपर जो सवाल पूछे जाएंगे एनसीईआरटी में जिस तरीके के क्वेश्चंस हैं, किस तरीके से आपको उन सवालों का जवाब देना है, किस तरीके से आपको अपने नॉलेज को प्रेजेंट करना है, क्या तरीका होना चाहिए आंसर राइटिंग का, इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने आज के सेशन में डिस्कस करना है। इंटरेस्टिंग सेशन रहने वाला है, काफ़ी मजा आएगा इसको पढ़ के, काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। So now without any further ado here we begin, शुरू करते हैं। अब क्वेश्चन आंसर शुरू करने के पहले एक चीज़ जो मैं हर सेशन में बताता हूं, मगर फिर भी वो बच्चे जो डायरेक्टली ये सेशन देख रहे हैं उसके लिए एक बार और बता दूं, हम लोग जहां तक हो सकेगा आंसर राइटिंग में हेडिंग्स का इस्तेमाल करेंगे और पॉइंट्स का इस्तेमाल करेंगे। और दूसरी चीज ये कि अगर कोई फैक्ट वगैरह है जो हम चाहते हैं कि एग्जामिनर पढ़े ही पढ़े, इस बात को ध्यान में रखते हुए हम लोग हाईलाइटिंग की जो प्रैक्टिस है वो करेंगे। जहां तक हो सकेगा हम लोग पैराग्राफ में लिखने से बचेंगे, ठीक है जी। जहां तक हो, हो सकेगा हम लोग पैराग्राफ में नहीं लिखेंगे, हम हेडिंग्स, पॉइंट्स और हाईलाइट्स का इस्तेमाल करेंगे। पैराग्राफ में हम लोग अपने सवालों का जवाब देने से बचेंगे। अब आप मेरे से पूछ सकते हो कि आखिर ऐसा करने की वजह क्या है। इसकी वजह यह है ताकि आपको इस तरीके से लिखने की हैबिट पड़े और एग्जामिनेशन वगैरह में फिर जब आप आंसर्स वगैरह दे सकें तो इस तरीके से आप जवाब दें ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स वगैरह जो आपको मिल सके। देखिए ये एक फैक्ट है कि ह्यूमैनिटीज़ में आपको जनरली पूरे मार्क्स किसी भी सवाल के एग्जामिनर्स नहीं देते हैं, आपके कुछ ना कुछ मार्क्स काटे जाते हैं। तो सवाल ये उठता है, या फिर अब या फिर हम लोग ये कह सकते हैं ह्यूमैनिटीज़ में जो लड़ाई होती है वो होती है मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स जो है किसी भी क्वेश्चन वगैरह में आपको गेन करना है उसकी।
अब उसके लिए हमको पहले से जो है प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और NCERT Solutions वगैरह हो गए या दूसरे भी आपको जो क्वेश्चंस वगैरह हो गए जिसमें आंसर राइटिंग हम लोग करेंगे, उसकी मदद उसकी मदद से कहीं ना कहीं हम लोग इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। होता क्या है देखिए कि एग्जामिनर को काफ़ी सारी कॉपियां चेक करनी होती हैं और वो एक माइंडसेट लेकर आता है कि इतनी कॉपियां मैं चेक कर कर जाऊंगा, इतने पैसे मुझे कमाने हैं। अब जल्दी जल्दी वो कॉपी चेक कर रहा है, एक्सपीरियंस टीचर एक ही तरीके के सवाल बार बार उसको निकल कर आ रहे हैं, तो उसको पता है कि वो क्या एक्सपेक्ट करना है, उसको क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए। उसको ये भी पता है कि एक अच्छा सवाल, एक अच्छे सवाल का जवाब जो है, या एक अच्छा जवाब जो है वो क्या होता है, और बाकी एक जो या फिर इस तरह से कह सकते हैं कि किसने जो है सिर्फ लिखने भर के लिए just for the sake of answering जवाब दिया है और किसने वाकई में पढ़कर जो है जवाब दिया, एक अंडरस्टैंडिंग होती है। अब कई बार क्या होता है वो जल्दी जल्दी में देखना है, पॉइंट्स में या हेडिंग्स में और हाईलाइट करने में यह है कि एक सरसरी निगाह भी मारेगा तो एक्सपीरियंस के बेसिस पर उसको समझ में आ जाएगा कि हाँ यार सामने वाले को पता है, इसने जो फैक्ट्स वगैरह लिखे हैं, दो चार फैक्ट्स वगैरह देखकर ही जो है सरसरी निगाह मार के समझ में आ जाता है कि इसको कितना अंडरस्टैंडिंग है, कितना आइडिया है, कितना आइडिया नहीं है। मगर पैराग्राफ के साथ में दिक्कत यह है कि जब तक आप पूरा पैराग्राफ नहीं पढ़ोगे आपको कंटेक्स्ट समझ में नहीं आएगा, और सामने वाले के पास इतना वक्त नहीं है, इतना धैर्य भी नहीं है कि वो पूरा पैराग्राफ वगैरह देख सके। तो कई बार अगर आपने पैराग्राफ में अच्छा जवाब भी लिखा होता है, क्योंकि उसने उसको पूरा पढ़ा नहीं है या उस सरसरी निगाह मार के उसको उतना वो ग्रास्प नहीं कर पाएगा, तो कई बार आपका अगर पाँच में से साढ़े चार नंबर के हिसाब का आपका जवाब होगा तो आपको तीन नंबर या ढाई नंबर या साढ़े तीन नंबर पकड़ा के वो आगे बढ़ जाएगा और अपना हो जाएगा नुकसान। इसलिए हमको इस बात का ध्यान रखना है कि हेडिंग पॉइंट्स में खेलना है, पैराग्राफ्स वगैरह में नहीं खेलना है। तो ये अपना एक लॉजिक है जिसके चलते हेडिंग पॉइंट्स और हाईलाइट वगैरह करने की हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। और अब हम लोग जो है अपने क्वेश्चन आंसर्स को शुरू करते हैं। अब ये किस तरह से टेक्निक लगानी है समझ में आता चला जाएगा, बाकी अब आंसर राइटिंग कैसे करनी है थोड़ा सा उसके बारे में बात करेंगे। चलें पहला क्वेश्चन देख। तो पहला जो क्वेश्चन है इसमें हमसे पूछा गया है, were the ideas of Upanishadic thinkers different from those of fatalist and materialist, give answers for your give reasons for your answer. तो पहला जो क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है कि उपनिषद लिखने वाले या उपनिषद पढ़ने वाले जो हमारे thinkers हुआ करते थे, उनके जो विचार थे या उनके जो आइडिया थे, वो जो फैटलिस्ट किस्म के हमारे जो thinkers हुआ करते थे और मटेरियलिस्ट किस्म के जो आपके thinkers हुआ करते थे, उनसे कितने डिफरेंट थे या कितने सामान्य थे, अब अपने को ये बताना है, और क्यों थे उसके फिर अपने को रीजंस देना है। सवाल समझ में आ गया आपको? पहले तो यहाँ पर आप दो तीन जो ये शब्द आए इसका मतलब समझते हैं। उपनिषदिक thinkers का मतलब है जो उपनिषद या तो लिख रहे थे या जो उपनिषदों में भरोसा करते थे, बिलीव करते थे, उपनिषदों के अनुसार अपनी जिंदगी को जी रहे थे पहले, या फिर उपनिषदों की रोशनी में किसी भी चीज के बारे में सोचते थे। फैटालिस्ट वो होते थे जनरली जो जनरली जो है फैटलिस्ट वो हुआ करते थे जो अपना सारी चीजें जो हैं उसको नियति के साथ में जोड़ देते हैं या कि ये तो पहले से लिखा हुआ था भाग्य में इसलिए हुआ। और तीसरे होते हैं मटेरियलिस्ट। मटेरियलिस्ट उनका उनको हम लोग कई बार हिंदी में जो है चार्वाक भी बोला जाता है। वो सिर्फ आपका जितना हो सके उपभोग करने में और जीवन को जीने में, इंजॉय करने में जो है भरोसा रखते हैं। पूजा पाठ और या फिर आपका स्पिरिचुअलिटी, इन सबसे उनका कोई खास लेना देना नहीं होता। तो ये तीन तरीके की और भी आपके कई सारे स्कूल ऑफ थॉट्स अपने को देखने को एंशिएंट इंडिया में मिलते थे। सवाल यहाँ पे उपनिषद के जो आपके उपनिषदिक thinkers हैं, फेटालिस्ट हैं और मटेरियलिस्टिक हैं, इनके जो विचार हैं वो कितना एक दूसरे से डिफर करते थे, अगर करते भी थे या नहीं करते थे, या कितना एक दूसरे से विचार मिलते थे, एक तो वो बताना है। दूसरा आपने को जो है इस पर्टिकुलर की मिलते थे तो और नहीं मिलते थे तो उनके विचारों के जो भी आपका लॉजिक बनता है उसके पीछे उसका अपने को एक आर्ग्यूमेंट देना है। आ, तो इसका जवाब आप इस तरह से देना शुरू करेंगे कि पहली चीज़ तो ये कि हमने देखा था कि एंशिएंट टाइम पीरियड में आपका डिबेट एंड डिस्कशन की जो है काफ़ी ज़्यादा हद तक परंपरा थी, तो कई बार विचार वगैरह जो है इनके बीच में आपको कन्वर्जेंस देखने को मिलते थे। कुछ पर्टिकुलर फंडामेंटल पॉइंट्स होते रहे जिसपे एक आइडियोलॉजी दूसरे से डिफर करती थी, बट मोर और लेस काफ़ी हद तक जो है लोगों की फिलोसफीज, लोगों का थॉट प्रोसेस काफ़ी हद तक जो है सेम हुआ करता था, conduct, behaviour, way of life. तो इसका सवाल का जवाब आप ऐसे दें कि जो उपनिषदिक thinkers हुआ करते थे उनके आइडियाज जो थे वो आपके फेटालिस्ट या फिर मटेरियलिस्ट से बहुत ज्यादा डिफरेंट नहीं हुआ करते थे, और ये बात इन कुछ आर्ग्यूमेंट्स वगैरह की मदद से हम लोग समझा सकते हैं। पहला तो ये कि जो आपके जैनिज्म की फिलोसफी है वो इंडिया में काफी वक्त से जो है एग्जिस्टेंस में थी। महावीर जो भगवान महावीर हुए हैं, वर्धमान, भगवान महावीर और वर्धमान जो हुए हैं उनके जन्म के पहले काफी पहले से जो है जैनिज्म की आइडियोलॉजी जो है आपको काफी वक्त से इंडिया में देखने के लिए मिलती है। और जैनिज्म की आइडियोलॉजी ने कहीं ना कहीं जो नॉन वायलेंस के ऊपर इंफेसिस किया उसने हर तरीके की आइडियोलॉजी को जो है इंपैक्ट किया। उपनिषदों में भी जो है नॉन वायलेंस के ऊपर इंफेसिस आपको देखने को मिलता है। फेटालिस्ट भी ये बोलते हैं कि नियति वगैरह में सर जो भी लिखा है वो होगा वगैरह वगैरह, मगर नॉन वायलेंस के ऊपर वो भी फोकस करते हैं। चारवाक या मटेरियलिस्ट जो है वो अपनी जिंदगी मजे में जीने में भरोसा करते हैं, बट वो भी मानते हैं किसी को परेशान नहीं करना चाहिए, किसी को तकलीफ नहीं देना चाहिए। कहीं ना कहीं ये सारी की सारी जो बेसिक बातें हैं जैन फिलोसफी के साथ में जाकर जुड़ती हैं। और ये आइडियोलॉजी जैनिज्म को जब हम लोग एक रिलीजन के तौर पर देखते हैं, जो कहा जाता है कि six century before common era के आसपास से जो एक रिलीजन के तौर पर एक क्रिस्टलाइज हुआ है, मगर ये फिलोसफी उसके बहुत पहले से जाती है, उसके काफी पहले से जो है आपको देखने को मिलती है। तो ये काफी वक्त से जो एग्जिस्टेंस में थी और इसने कहीं ना कहीं लगभग इन सारे स्कूल ऑफ थॉट्स को इन्फ्लुएंस किया था। तो इसके चलते कॉमनैलिटी आपको देखने को मिलने लगी। अहिंसा और non violence is the most important principle of Jainism, but this is also the basic thought of Hindu religion, thus there is a lot of similarity between both the streams of the religion. तो वही बात जो मैं कह रहा था कि अहिंसा या नॉन वायलेंस के ऊपर जो बहुत ज्यादा जैनिज्म में एम्फेसिस दिया जाता है, कहीं ना कहीं हिंदू धर्म में भी ये बात आपको देखने को मिलती है। और क्योंकि ये जितने भी स्कूल ऑफ थॉट्स हैं ये सनातन में या हिंदू धर्म में गिने जाते हैं, इसलिए कहीं ना कहीं ये सबके सब इससे इन्फ्लुएंस हुए हैं। तो ये जो अलग अलग स्ट्रीम ऑफ रिलीजन्स थी इनमें सिमिलैरिटी थी, और ये जो अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट्स थे एक ही रिलीजन के या अलग अलग रिलीजन्स के भी जो स्कूल ऑफ थॉट्स थे काफी हद तक एक दूसरे के साथ में कॉन्ग्रुएंसी रखा करते थे। अब उपनिषद वाले जो हैं वो बिलीव करते हैं कर्म की थ्योरी में। ये जो थ्योरी है कर्म की, ये बोलती है कि आपका महिला हो या पुरुष हो, इनको अपना काम करने पे फोकस करना चाहिए, उसके कंसिक्वेंस के ऊपर इनको फोकस नहीं करना चाहिए। इनको सिर्फ अपना जो काम है उसमें अपना बेस्ट देना चाहिए, उसमें अपने आप को डेडिकेट करना चाहिए, इस बात की चिंता किए बिना कि इनको उसके लिए उस काम को करने के लिए रिवॉर्ड्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। फैटलिस्ट जो हैं वो भी इस बात में भरोसा करते हैं कि आपको बिना इस बात की चिंता किए कि आपके कर्म का कंसिक्वेंस क्या होगा या जो आप काम कर रहे हैं उसके क्या नताइज या क्या नतीजे निकल कर आएंगे, वो बात एक तरफ रखिए, आप काम करिए, जो आप जो भी कर रहे हैं बस वो करिए, रिजल्ट की चिंता किए बिना। तो यहां पर भी अब आपको जो है फैटलिस्ट हो गए और आपके उपनिषद वाले हो गए, इनके बीच में सिमिलैरिटी देखने के लिए मिल रही है। चलें आगे बढ़ते हैं। जो फैटलिस्ट हो गए और मटेरियलिस्ट हो गए, इनकी बात कर ली जाए तो ये दोनों मानते हैं कि आपका ह्यूमन बीइंग जो है, इंसानी शरीर पांच तत्वों से बना हुआ है। अब ये तो कह रहे कॉमन एक्सेप्टेबल बात है, लगभग सभी इस बात को सनातन में मानते हैं कि पंच तत्व के साथ ये बना हुआ है। जब किसी का दाह संस्कार किया जाता है तो ये बोला जाता है कि उसे पंच तत्व में विलीन कर दिया गया, ये नहीं बोला जाता है कि आपने उसका जो है क्रीमेशन कर दिया और सारी चीजें। क्रीमेशन अंग्रेजी शब्द है, हिंदी में या फिर जो संस्कृत में जो टेक्निकल शब्द इस्तेमाल होता है कि पंच तत्व में विलीन कर दिया है। तो ये जो एक बात है, फैटलिस्ट और मटेरियलिस्ट इस बात के ऊपर एग्री करते हैं कि भैया ये जो शरीर है पांच तत्वों से मिलकर बना हुआ है। आपका अग्नि, आपका धरती हो गई, जल हो गया, आकाश हो गया, वायु हो गई और अग्नि हो गई, तो इन पांचों एलिमेंट्स वगैरह से मिलकर बनी हुई है। तो यहां पर इनके बीच में एक सिमिलैरिटी आपको देखने को मिल गई। तो कहने की बात यह है, हम लोग इस बात को एग्री करने के लिए इंक्लाइन है कि ये जो उपनिषद का आइडिया है कि ये आपका बहुत ज्यादा आपके फैटलिस्ट वगैरह से या फिर मटेरियलिस्ट वगैरह से डिफर नहीं करता था। बेसिक फिलोसफी जो उपनिषदों की है, कुछ बातों पर ऑब्वियसली बातें एग्री नहीं करेंगी चार्वकों के साथ में। चार्वकों ने मानने से मना कर दिया आपके वेदों को और बाकी सारी चीजों को, वो अपनी जिंदगी में मजे में जी रहे हैं, मगर कुछ फंडामेंटल वो भी मानते थे। फैटलिस्ट के साथ भी यही बात थी। जैनिज्म का जो एक एम्फेसिस था आपका अहिंसा के ऊपर, उसका पूरा प्रभाव हिंदुस्तानी समाज पे आज तक देखने को मिलता है कि एक शांतिप्रिय समाज के तौर पर जो है, या फिर एक शांतिप्रिय समाज के तौर पर जो है, या टेंडेंसीज वगैरह आपको सारी समझ में आती हैं। तो कहीं ना कहीं एक बात यहाँ से क्लियर हो जाती है कि ये जो बात कह रहे हैं आपके, चाहे उपनिषद वाले हों, चाहे फेटलिस्ट हों, चाहे मटेरियलिस्ट हों, या फॉर that matter कोई दूसरा स्कूल ऑफ थॉट भी हो, बेसिक फिलोसफीज अगर जिन पे ये भरोसा करते करने के चलते अपने आप को उपनिषद वाला या फेटलिस्ट या फिर आपका चार्वक बोला करते थे, उसको अलग हटा दिया जाए तो बेसिक कंडक्ट में बहुत सी चीजें इनके बीच में कॉमन थी। चलें आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू के बारे में बात करते हैं। तो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया है summarise the central teachings of Jainism. जो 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 जैन मत है या जो जैन धर्म है, इसके जो सेंट्रल टीचिंग्स वगैरह हैं आपको उनके उनको समराइज कर कर लिखना है। तो इसका जवाब इस तरह से बनाएंगे कि भाई जो सेंट्रल टीचिंग्स हैं जैनिज्म की, जो सेंट्रल टीचिंग्स हैं दे आर एज फॉलोज, और उसके बाद में एक एक करके आप सेंट्रल टीचिंग बताते जाइए। सबसे पहला कि entire world is animated, even stones, rocks and waters have life, यानी कि हर एक चीज जो है इसमें प्राण है, इसमें जीवन है, इसमें आत्मा है, चाहे आपके स्टोन्स हो, चाहे रॉक्स हो, चाहे वाटर हो, इसमें भी लाइफ है। इसमें आप किस लेवल तक जो है आपका आ, एनी, ए, ए, आपका एनिमेशन किस लिमिट तक है, किस लिमिट तक जो है जीवात्मा है वो डिफर कर सकता है, मगर हर एक चीज़ जो है उसमें जान है, हर एक चीज़ में सेंसिटिविटी है। दूसरा, ये लोग इस बात में बिलीव करते हैं कि आप अहिंसा जो है उसके ऊपर आपको एम्फेसिस करना है। किसी भी जीवित प्राणी को, आपका चाहे ह्यूमन बीइंग हो, चाहे फिर आपका एनिमल्स हो, चाहे प्लांट्स हो, इनफैक्ट आपके इंसेक्ट्स वगैरह हो, यहां तक मतलब है कि जो आपके जर्म्स वगैरह हैं जो दिखते नहीं है उनकी भी अगर उनको भी कंसिडरेशन में लिया जाए। जैन ये मानते हैं कि किसी को भी आपके चलते जो है हार्म नहीं पहुंचना चाहिए, हानि नहीं पहुंचनी चाहिए, इंजुरी नहीं होनी चाहिए, ठीक है जी। तीसरी चीज जिसके ऊपर जैन जो है एम्फेसिस करके बोलते हैं वो है कि आपका बर्थ और आपका जो रिबर्थ है, यानी कि बार बार जो आपका जन्म लेने की का जो ये साइकिल है कि एक बार जन्म होता है फिर मृत्यु होती है, फिर जन्म होता है फिर मृत्यु होती है, ये जो लाइफ एंड डेथ की या लाइफ एंड बर्थ की आपकी जो साइकिल है, ये आपके कर्मों के बेसिस पे शेप होती है। यानी कि अगर आपको एक सर्टेन तरीके का जन्म अभी इसमें मिला हुआ है, आप लेट से मनुष्य योनि में जन्म लेते हैं, तो मनुष्य योनि में जन्म लेने के बाद में अब आपने इस जिंदगी में किस तरीके के कर्म किए हैं उसके बेसिस पर अभी जब आपकी मृत्यु होगी उसके बाद जो आपका दूसरा जन्म होगा वो डिपेंड करेगा कि आप मनुष्य योनि में ही जन्म लेंगे या फिर आप किसी और तरीके की योनि में जन्म लेंगे। अगर मनुष्य योनि में जन्म लेते हैं तो किस तरीके के मनुष्य बनकर पैदा होंगे, ये सारी बातें आपके कर्म के ऊपर डिपेंड करती हैं। और उस जन्म में फिर आपका जो कर्म होगा वो कहीं ना कहीं फिर आपको इन्फ्लुएंस करेगा और इस तरीके से प्रक्रिया जो है चलती चली जाएगी। तो जैन जो जैन धर्म मानने वाले या जो जैन मत मानने वाले अनुयायियों का मानना यह है, जो जैन धर्म की जो बेसिक फिलोसफी है वो ये है, आपकी जिंदगी डिटरमाइन होती है आपके कर्मों के बेसिस पर। ये जो लाइफ और आपकी डेथ की साइकिल चल रही है तो अगला जन्म कैसा होगा, सारी चीजें आपके कर्मों पर आ जाती हैं। और ये बात तो खैर बेसिक फिलोसफी है, लगभग दूसरे जो आपके मत हैं उसमें भी इस बात को माना जाता है। Asceticism and penance are required to free oneself from the cycle of karma. अब सवाल ये उठता है कि अगर हर जन्म जो है वो कर्म के बेसिस पर ही डिटरमाइन होने वाला है तो कर्म कैसे ठीक किए जाएं, या फिर ये जो आपकी लाइफ और डेथ की साइकिल है इससे आपकी इसको कैसे तोड़ा जाए। तो उसके लिए यह है कि आपको हर चीज का त्याग करना पड़ेगा और आपको तप करना पड़ेगा, तब जाकर जो अपने आप को ये जो कर्म की साइकिल है, जो बर्थ और रीबर्थ की साइकिल है, इससे आप अपने आप को फ्री कर पाओगे। और इसमें खास तौर पे जैनिज्म में इस बात पे बोला जाता है कि एस्थेटिज्म और पेनेंस करने के लिए, जब तप करने के लिए और अपना त्याग करने के लिए बहुत जरूरी है कि मोनेस्टिक एग्जिस्टेंस किया जाए, यानी कि मुनि की तरह रहा जाए, ऋषि की तरह जो है रहा जाए, आपको चीजों का त्याग किया जाए, संन्यास लिया जाए, चीजों से ये आपका जितना भी मटेरियलिस्टिक चीजें इनका उपभोग छोड़ दिया जाए। तो जैनिज्म में मोनेस्टिक एग्जिस्टेंस जो है बहुत नेसेसरी कंडीशन मानी गई है अगर आप सेल्वेशन पाना चाहते हैं, अगर आप मुक्ति पाना चाहते हैं, जो साइकिल ऑफ कर्म है इसको तोड़ देना चाहते हैं। जैन मॉन्क्स और, और जो नन होते हैं, अगर आप ये संन्यास लेते हैं और जैन मुनि बनते हैं या फिर अगर आप जैन साध्वी बनती हैं तो पांच कस्में या पांच आपके जो आपके आप कह सकते हैं कि आपको प्रण लेना पड़ते हैं। सबसे पहला तो आप किसी भी तरीके की किलिंग से जो है बचेंगे। एक तो कॉन्शियस किलिंग है कि जानकर आप किसी को मार रहे हो, अनकॉन्शियस तरीके से भी जो है आपके कारण किसी तरीके की कोई हत्या नहीं होनी चाहिए, जीव हत्या, जर्म्स वगैरह वो सारी चीजें, इससे आपको बचना है। तो अपने आप को किलिंग्स वगैरह से जो है एब्सटेन रखना है। तो कई बार आपने देखा होगा जैन मुनि जो है अपने मुंह के आगे जो है थोड़ा सा मास्क जैसा लगा के रखते हैं। उसके पीछे की वजह यह है, या लॉजिक ये दिया जाता है कि कोई जीवाणु भी जो है श्वास के चलते उसकी भी उसको भी जो है नुकसान ना हो। इस लेवल तक जो है नॉन वायलेंस के ऊपर एम्फेसिस किया गया। तो पहला तो ये हो गया कि आपको किसी भी तरीके की किलिंग और इस तरीके की चीजों से बचना है। दूसरा, स्टीलिंग एंड लाइंग नहीं करनी है, आपने चोरी नहीं करनी है, आपने झूठ नहीं बोलना है। अब ये यूनिवर्सल बात है, जैन हो या आप ना हो दैट्स अ डिफरेंट थिंग, मगर ये एक ऐसी चीज है जिसको सबको अपनाना चाहिए। जैन फिलोसफी की एक ये चीज है, इसको आपने पालन करना है। जहां तक हो सके अपने कारण किसी को नुकसान ना पहुंचाएं, बड़ी अच्छी बात है। इसी तरह से स्टीलिंग एंड लाइंग नहीं करनी है, मतलब नहीं करनी है, ना किसी से चुराना है, ना किसी से झूठ बोलना है। तीसरा, आपको सेलिबेसी का को ऑब्जर्व करना है, आपने ब्रह्मचर्य का पालन करना है। इसके बाद में आपको प्रॉपर्टी वगैरह जो है पजेस करने से बचना है, आप किसी भी तरीके की कोई संपत्ति वगैरह नहीं बनाओगे। ये जो है ये पांच आपकी शपथ वगैरह जो है जैन मुनि या जैन साध्वी लेते हैं। अब ये बड़ा अपने आप में यूनिवर्सल चीजें हैं कई, और ये कहीं ना कहीं जैनिज्म के मानने वालों को इतना ज्यादा पीसफुल और प्रॉस्पेरस बनाते भी हैं कि आप मटेरियलिस्टिक चीजों के बीच में रहते हुए भी अगर बच, बचपन से आप बच्चों के अंदर ये बात डालें कि चीजों का उपभोग नहीं करना है, चीजों से जो है अपनी एक दूरी बना के रखनी है, मटेरियलिस्टिक चीजों से दूरी बना के रखनी है, तो उसके चलते भी आपको संन्यास लेने में या मोनेस्टिक लाइफ की तरफ जाने में दिक्कत नहीं होती। और ये प्रण लेने के बाद में ये जिंदगी जब ये लोग जीते हैं तो कहीं ना कहीं ये बाकी लोगों के लिए भी एक मिसाल वगैरह बनती है। तो ये जो है पूरा का पूरा आपका जवाब बनकर तैयार होता है। अब इसमें जो पॉइंट्स आपको अपने, हमने सारा का सारा जवाब जो है हेडिंग्स और पॉइंट्स में दिया है, मगर इसमें अब आपको जो चीजें हाईलाइट करनी है थोड़ा उस पर बात कर लेते हैं। पहला तो ये लाइन जो है कि एंटायर वर्ल्ड इज एनिमेटेड, इतना जो है आप अंडरलाइन कर दीजिए, इसको हाईलाइट कर दीजिए। एग्जामिनर का अगर इसके ऊपर ध्यान गया, उसने ये लाइन पढ़ ली, वो समझ जाएगा कि लड़का पढ़कर आया, इसको अंदाजा है जैन फिलोसफी के बारे में और इसका अच्छा जवाब जो है लिख रहा है। इसके बाद में आप ये आपका non injury to living being, इतना सा अगर आप हाईलाइट कर देते हैं तो खास तौर पे जो है वो उनको समझ में आ जाएगा कि हाँ इसको अंडरस्टैंडिंग है। तीसरी चीज ये कि ये पूरी की पूरी जो लाइन है, the cycle of birth and rebirth is shaped through karma, इसको आप अंडरलाइन कर दीजिए, इसको हाईलाइट कर दीजिए। इसके बाद में अब जैसे यहां पर आते हैं तो एस्थेटिज्म एंड पेनेंस जो है, ये दो शब्दों को आपने अंडरलाइन कर देना है, बाकी कुछ और अंडरलाइन करने की जरूरत नहीं है। इसी तरीके से मोनास्टिक एग्जिस्टेंस जो है इसको अंडरलाइन कर देना है, और ये जो पांच वोज हैं इनको एक एक करके इस तरीके से लिखना है तो ये ज्यादा बेटर रहेंगी। और ये जो फाइव वोज वाली जो लाइन है इसको मैंने स्पेसिफिकली रेड कलर से यहाँ पे करवाया है, तो इस तरीके से आपने इसको भी अंडरलाइन कर देना है, क्योंकि आप तो एक ही पेन का इस्तेमाल करोगे, वहां इस तरह से अलग रंग तो इस्तेमाल करोगे नहीं हाईलाइट करने के लिए। तो इस तरीके से अगर आप इसका जवाब बनाकर तैयार करते हैं तो एक बहुत प्यारा, एक बहुत बढ़िया, एक अच्छा जो है सशक्त जवाब जो है बनकर अपना तैयार होता है। चले अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड।
तो अपन लोग अब क्वेश्चन नंबर थर्ड के बारे में बातचीत करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमसे पूछा गया है या हमको बोला गया है discuss the role of Begums of Bhopal in preserving the stupa at Sanchi. हमको क्या करना है, जो भोपाल की बेगमें हैं इनका क्या रोल रहा सांची के स्तूप के प्रिजर्वेशन में, हमको इस चीज़ को डिस्कस करना है। तो भोपाल की जो बेगम्स थी इनका अपना एक बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है सांची के स्तूप को प्रिजर्व करने में रहा है। जब हम लोगों ने चैप्टर नंबर फोर पढ़ना शुरू किया था तो शाहजहां बेगम का जो डायरी का एक्सर्प्ट था, डायरी का एक जो पन्ना था, उसके साथ में बातचीत को शुरू किया गया था। उसके बाद फिर सांची के स्तूप के बारे में डिटेल में बातचीत की गई, उसमें फिर इनका क्या कॉन्ट्रीब्यूशन था, इन्होंने किस तरीके से उसमें मदद करी थी, वो सारी बातें बताई गई हैं। पहले दो तीन पन्नों में ही जो है अपने को उसका जिक्र देखने को मिलता है। उसी के बेसिस पर जो है हम लोग इसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो सवाल का जो जवाब है वो देने के पहले एक बात मैं आपको इंटरेस्टिंग बताऊंगा कि जनरली जो आपके जहाँ जहाँ पे नवाबों का शासन रहा है वहाँ पे आपके सक्सेसर या फिर आपके जो शासक जो हुआ करते थे, शासकों के जो सक्सेसर हुआ करते थे वो जनरली मेल होते थे, वो पुरुष हुआ करते थे। भोपाल रियासत में एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ निकल कर आती है। पहले यहाँ पर शाहजहाँ बेगम और शाहजहाँ बेगम की सक्सेसर के तौर, तौर पर जो सुल्तान जहाँ बेगम आई थी, ये दोनों महिलाएँ थीं और इन्होंने शासक के तौर पर रूल किया है। ये दोनों भोपाल रियासत की जो है रूलर्स के तौर पर निकल कर आई थी। तो ये एक इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट है, इसको अपने को ध्यान रखना है। खैर, सवाल का जवाब हम लोग इस तरह से बनाना शुरू करेंगे कि जो भोपाल की बेगमें थीं, इन बेगम्स ने बहुत ग्रेट कंट्रीब्यूशन जो है सांची के स्तूप के प्रिजर्वेशन के लिए दिया है और इनके जो इनका जो कंट्रीब्यूशन है उसके जो मेन फैकेट्स हैं या जो मेन एस्पेक्ट्स हैं वो इस तरीके से हैं, दे आर एज फॉलोज। और इसके बाद में जो है हम लोग सवाल का जवाब देना शुरू करेंगे। सबसे पहले शाहजहां बेगम और शाहजहां बेगम के बाद में जो उनकी सक्सेसर थी सुल्तान जहां बेगम, ये दोनों भोपाल रियासत की की जो है रूलर्स हुआ करती थी और इन्होंने काफ़ी बड़े लेवल पर जो है आपको ग्रांट्स वगैरह दिए थे, बड़े जेनरस ग्रांट्स वगैरह जो हैं इन्होंने दिए थे ताकि सांची के स्तूप का प्रिजर्वेशन करवाया जा सके। मतलब ये कि इन्होंने बड़े लेवल पर जो है अपनी जेब से पैसा निकाला था ताकि सांची के स्तूप वगैरह को अच्छे से प्रिजर्व करवाया जा सके। तो दूसरी चीज़ जो इन्होंने करी थी वो ये थी कि एक म्यूजियम जो है स्तूप के पास में उसका निर्माण करवाया था और ये मेनली जो है आपका बेगम सुल्तान जहां बेगम सुल्तान जहां बेगम की जो फाइनेंशियल सपोर्ट था उसकी मदद से ये सारा का सारा आ, ये म्यूजियम बना के तैयार किया गया था। सांची और उसके आसपास की जो भी आपके आर्टिफैक्ट्स वगैरह मिले थे तो उन सबको प्रिजर्व करने के लिए एक म्यूजियम बनवाना ज़रूरी था और ये म्यूजियम जो है बड़े लेवल पर इसमें जो पैसा वगैरह लगा था, जो फाइनेंशियल सपोर्ट जिसके बेसिस पर इस ये म्यूजियम बनकर सांची के पास में तैयार हुआ, स्तूप के पास में, ये आपका सुल्तान जहां बेगम के पैसों की मदद से या उनका जो कंट्रीब्यूशन है उसकी मदद से बना था। तीसरी चीज ये कि to support to support to preserve the stupa came from the Europeans also. इसके अलावा यूरोपियंस ने भी जो है थोड़ा बहुत आपका सपोर्ट वगैरह किया था। आ, फ्रेंच और ब्रिटिश जो हैं जनरली, क्योंकि उस वक्त में अब देखिए इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो है कहीं ना कहीं वर्चस्व चल रहा था, वो लोग जैसा चाहें हिंदुस्तान के साथ में वैसा कर सकते थे। तो अगर अंग्रेज चाहते तो सांची के स्तूप को पूरा का पूरा लिटरली उखाड़ कर अगर ले जाना चाहते उसके टुकड़े टुकड़े कर कर तो वो लेकर जा सकते थे उसके अलग अलग हिस्सों को, बट उन्होंने यहाँ पर ऐसा किया नहीं। अब बेगम ने चाहे उनको परसुएट किया हो, चाहे वो खुद माने हो, चाहे उनको खुद लगा हो, जो भी है, मुद्दा यह है कि फ्रेंच और ब्रिटिश जो हैं उन्होंने अब यहाँ पे जो भी आर्टिफैक्ट्स आपको देखने को मिले, सांची का जो स्तूप है, जो पिलर्स हैं और बाकी सारी चीज़ें हैं, उसके इन लोगों ने प्लास्टर की कॉपीज़ वगैरह बनवाई और वो प्लास्टर की कॉपीज़ वगैरह जो हैं वो अपने साथ में ये फ्रांस और ब्रिटेन के म्यूजियम में लेकर गए और वहाँ पर इसको डिस्प्ले करवाया। और अच्छी बात ये रही कि इससे आपका जो ओरिजिनल है वो आपका बच गया और आज तक जो है वहीं पर है जहां पर वो आपका बना हुआ है और उसका इन सीटू आप प्रिजर्वेशन करवाया जा सका, जिस जगह पर वो मौजूद है उसी जगह पर उसको अच्छे से प्रिजर्व करवाया सक जा सका। इसके अलावा इन लोगों ने पैसा भी जो है अपनी तरफ से दिया था, ईआईसी की तरफ से भी कुछ ग्रांट्स वगैरह आए थे, कुछ इन लोगों ने अपनी जेब से लगाया था, तो इन्होंने कुछ फाइनेंशियल कॉन्ट्रीब्यूशन भी किया था। इसके अलावा इन लोगों ने जो है रिसर्च वगैरह जो करी और बाकी सारे जो काम किए थे उसका भी अपना एक नतीजा जो है आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलता है, कहीं ना कहीं उसका भी जो है एक आपको देखने को मिलता है परिणाम की सांची के स्तूप जो है एक बुद्धिज्म के इंपॉर्टेंट सेंटर के तौर पर फिर इवॉल्व हुआ है। एक बड़ा इंपॉर्टेंट सेंटर जो है वो बुद्धिज्म के इंपॉर्टेंट सेंटर के तौर पर निकल कर आया है। तो ये सारे जो हैं पॉइंट्स वगैरह आप लिख सकते हैं कि ये सब जो हैं आपके इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस थे आपका जो बेगम्स वगैरह रही हैं भोपाल की, जिन्होंने आपके सांची के स्तूप को प्रिजर्व करने में मदद करी है। इस तरीके से आप इसको कंक्लूड कर दीजिए। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, इसको अब हम लोग देखते हैं। इसमें है तो इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है read this short inscription and answer. तो अब पहले तो आप ये शॉर्ट इंस्क्रिप्शन पढ़ लीजिए और उसके बाद में हमको इसके ऊपर कुछ सवाल पूछे गए हैं तो उनका जवाब देना है। पहला है इन आ, ये इसमें अब बोला गया है in the year 33 of Maharaj Huvishka, a Kushan ruler, in the first month of hot season on eighth day, a Bodhisattva was set up at Madhuvanaka by the Bhikkhuni Dhanavati, the sister's daughter of Bhikkhuni uh, Buddhamitta, who knows the Tripitaka, the female pupil of Bhikkhu Bala, who knows the Tripitaka together with her father and mother. अब ये एक्सर्प्ट जो है अपने को दिया हुआ है, एक बार इसको रीड कर लिया, अब मीनिंग के साथ में इसको रीड करेंगे, फिर देखते हैं कि क्या क्वेश्चंस वगैरह है। In the year 33 of Maharaj Huvishka, एक कुषाण रूलर, एक कुषाण रूलर हुआ करते थे जिनका नाम क्या था, महाराज हुविष्का। और इनकी जब उम्र के या इनकी जिंदगी का जब तैंतीसवां साल चल रहा था तब की बात हो रही है। In the first month of hot season on the eighth day, जब आपके गर्मी का मौसम शुरू होता है, गर्मी के मौसम का जो पहला महीना है उसका जो आठवां दिन है उसकी बात ये लोग कर रहे हैं। अब Bodhisattva was set up at Madhuvanaka by the Bhikkhuni Dhanavati. तो इस तारीख को, इस दिन को जिसकी बात हो रही है, आ, उस दिन एक बोधिसत्ता जो है उसको स्थापित किया गया मधुवनाका में एक भिक्खुणी के द्वारा जिसका नाम था धनावती या Dhanavati. The sister's daughter of Bhikkhuni Buddhamitta. एक और भिक्खुणी थी जिनका नाम था बुद्धामित्ता। बुद्धामित्ता की जो बेटी थी उनकी ये बेटी हुआ करती थी, यानी कि बुद्धामित्ता नाम की एक भिक्खुणी थी, उनकी जो एक बहन थी, बुद्धामित्ता नाम की एक भिक्खुणी थी, उनकी बहन थी, उनकी जो है ये भिक्खुणी धनावती एक बेटी हुआ करती थी। अब भिक्खुणी बुद्धामिता के बारे में एक बात बताई गई है कि इनको त्रिपिटक का ज्ञान था, इनको तीन तीनों पिटक जो है उसका नॉलेज था। जैसे वेदों का ज्ञान होता है कई लोगों को तो उनका बड़ा ज्ञानी समझा जाता है, ऐसी बौद्धों में जिनको तीन तीनों पिटक याद थे या तीनों पिटक का नॉलेज था, उनको उनके लिए भी जो है इस बात को बोला जाता है कि काफ़ी ज्ञानी लोग थे, उनको तीन पिटक पता थे। अब ये जो भिक्खुणी बुद्धामित्ता थी, ये एक और फेमस या प्रसिद्ध भिक्खु हुआ करते थे जिनका नाम था बाला। ये उनकी फीमेल प्यूपिल थी, ये भिक्खु बाला की फीमेल प्यूपिल थी along who knows the Tripitaka together with her father and mother. तो भिक्खु बाला जो है इनकी भी खासियत क्या थी, इनको भी तीनों पिटक का ज्ञान था। एंड ये भिक्खुणी बुद्धामित्ता जो थी ये अपने माता पिता के साथ में इनकी शिष्या थी और इनसे इन्होंने ज्ञान लिया था। एक बार फिर से देख लेते हैं, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो रहा है। पहली चीज की ये बात किसके टाइम पीरियड में हो रही है, जब किस राजा का राज चल रहा है, कुषाण राजाओं का रूल चल रहा है और इसमें राजा का नाम क्या है, महाराज हुविष्क। इनकी जिंदगी का तैंतीसवां साल चल रहा है, तब गर्मी का मौसम है, गर्मी के मौसम का पहला महीना, पहले महीने का आठवां दिन है, उसकी बात हो रही है। उस दिन मधुवनाका में एक बोधिसत्ता की स्थापना की गई भिक्खुणी धनवती के द्वारा। भिक्खुणी धनवती कौन है? भिक्खुणी बुद्धमित्ता की जो सिस्टर है उनकी बेटी है। और भिक्खुणी बुद्धामित्ता कौन है? एक और भिक्खु है, काफी फेमस भिक्खु है, उनका नाम है बाला, उनकी फीमेल शिष्या है, उनके माता पिता के साथ में इन्होंने जो है इनसे दीक्षा वगैरह ग्रहण की थी। अब ये भिक्खुणी बुद्धामित्ता और भिक्खुणी बाला के बारे में खास बात क्या है, इन दोनों को त्रिपिटक का जो है नॉलेज है, इनको तीन पिटक के बारे में ज्ञान है। अब ये बन गया अपना पैराग्राफ। अब इसके ऊपर अपने को सवाल जवाब दे का जवाब, इसके ऊपर सवाल पूछे गए, उनका जवाब अपने को देना है। तो पहला क्वेश्चन है, how did Dhanwati date her inscription. पहला सवाल यह है कि धनवती जो है उसने अपने इंस्क्रिप्शन का की डेटिंग जो है वो किस तरीके से की है, पहला क्वेश्चन। तो इसका जवाब क्या आएगा, Dhanwati dated her inscription that she placed the inscription of Madhuvanaka in the first month of hot season on the eighth day in the year 33 of Maharaj name Havishka. यानी कि इसने दो तरीकों से जो है या दो बातों का इस्तेमाल कर कर अपने इंस्क्रिप्शन का की डेटिंग करी है। पहले तो उसने ये बताया है कि मैं काम कब कर रही हूं, जो भी उसने अपना काम किया था बोधिसत्ता वगैरह लगाने का मधुवनाका में, आपका गर्मी के मौसम के पहले महीने की आठवें दिन मैं ये काम कर रही हूं। और ये तब की बात है जब महाराज जिनका नाम हविष्का है, जो एक कुषाण रूलर है, उनकी जिंदगी का तैंतीसवां साल चल रहा है। इस तरीके से दो चीजों का इस्तेमाल करके, पहला तो ये कि आपका सीजन की क्या आ, सीजन क्या है, दूसरा आपका किंग या फिर आपका जो रूलर कौन है, रूलर स्लैश किंग कौन है, इसके बेसिस पर जो है ये अपना ये एक्सप्लेनेशन वगैरह दे रहे हैं, ये उसके मदद से जो है इसको अपना एक्सप्लेन कर रहे हैं। चलें, तो पहला ये हो गया। दूसरा, What do you think she installed? Why do you, why do you think she installed an image of Bodhisatta? तो यहां पर अब एक दूसरा क्वेश्चन ये पूछा गया कि इसने बोधिसत्ता जो है उसकी इमेज क्यों स्थापित की है? तो इसका जवाब कैसे देंगे? I think that she the Bhikkhuni Dhanavati installed an image of Bodhisattva to show that Mahayana sect of Buddhism was becoming popular day by day and Bodhisattvas were considered great personalities in Buddhism during the reign of Kushan rulers. तो ये भी आप इस तरह से लिख सकते हैं कि आखिर यहाँ पर इसने बोधिसत्ता की इमेज क्यों स्थापित करी? तो इन्होंने बोधिसत्ता की इमेज इसलिए स्थापित करी क्योंकि कुषाणों का टाइम आते आते जो महायाना बुद्धिज्म है, जिसमें भगवान बुद्ध जो है उनको एक ईश्वर के रूप में पूजा जाने लगा था। इसके पहले तक भगवान बुद्ध को ईश्वर के रूप में नहीं पूजा जाता था जब हिनायाना बुद्धिज्म की जब प्रैक्टिस होती थी, मगर अब क्योंकि भगवान ये बुद्ध को एकदम विष्णु का अवतार भी माना जाने लगा है और अब उनको जो है बाकायदा पूजा जाने लगा है ईश्वर के तौर पर, तो ये एक इंडिकेशन है इस बात को बताने के लिए कि इमेज वर्शिप जो है भगवान बुद्ध की ये काफी ज्यादा फेमस होती चली जा रही है, इसलिए जो है उन्होंने ये काम किया है। तीसरा, who were the relative she mentioned. अब ये जो रिलेटिव्स थे वो कौन कौन थे जिनको उन्होंने मेंशन किया है? She has mentioned her own mother sister name Buddhamitta, the lady was a Bhikkhuni. She had also mentioned Bhikkhu Bala and her parents. तो यहाँ पर दो लोगों का जिक्र आया, एक तो अपनी खुद की मौसी का जिक्र किया जिनका नाम क्या था, भिक्खुनी बुद्धमित्ता, और दूसरा भिक्खु भिक्खु बाला और उनके जो पेरेंट्स वगैरह उनकी बातचीत वगैरह जो है की गई है। ये हो गया। चौथा, what did Buddhist text, what Buddhist text did she know. अब यहाँ पर यह पूछा गया है कि इनको कौन से बुद्धिस्ट टेक्स्ट जो है उसका नॉलेज था, तो इसका जवाब हो जाएगा कि इनको त्रिपिटक जो है उसका नॉलेज था। एंड लास्ट की from whom did she learn this text, इन्होंने ये टेक्स्ट वगैरह कहाँ से सीखा था? तो इन्होंने ये सारा का सारा टेक्स्ट आपका भिक्खुनी बुद्धा मित्ता से सीखा था, जो आपके जो भिक्खु बाला थे उनकी फीमेल प्यूपिल थी। इस तरीके से जो है इस सवाल का जवाब अपना बनकर तैयार होगा। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। अब इसमें इन्होंने पूछा है why do you think women and man join the Sangha. अब अपने को ये बताना है कि ये जो महिला और पुरुष हैं आखिर ये संघ क्यों ज्वाइन करते थे, संघ ज्वाइन करने के पीछे इनका क्या लॉजिक हुआ करता था या क्या कारण हुआ करता था, वो हमको बताना है। चले देखते हैं ऐसा। तो इस सवाल का जवाब हम लोग इस तरह से देना शुरू करेंगे। सबसे पहले तो हम लोग एक हेडिंग बनाएंगे कि the important reasons why men and women join the Sanghas could be as follows, कि ये प्रमुख वजह हुआ हो सकती हैं जिनके चलते आपके जो महिला और पुरुष हैं उन्होंने संघ को ज्वाइन किया था। और उसके बाद में आपने लिखना शुरू कर देना है। सबसे पहला point, many of them wanted to renounce the worldly pleasures, यानी कि कई लोग जो हैं वो दुनिया से संन्यास ले लेना चाहते थे, दुनिया के जो भी आपके भौतिक सुख हैं सबको छोड़ देना चाहते थे, इसलिए वो संघ ज्वाइन कर लेते थे। पहला। दूसरा, they could study the Buddhist literature and philosophy by staying in the company of other monks. अब संन्यास लेने के लिए ये भी जरूरी है कि आपके पास में ज्ञान होना चाहिए चीज़ों को रिलेटेड, चीज़ों से रिलेटेड। तो बुद्धिज्म के बारे में और ज़्यादा जानने के लिए, बुद्धिस्ट लिटरेचर पढ़ने के लिए, इसको इसकी फिलोसफी को और ज़्यादा अच्छे से समझने के लिए बुद्धिस्ट लिटरेचर को पढ़ना बहुत ज़रूरी है और इसको सही तरीके से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी ज्ञानी लोगों की जिनको बौद्ध धर्म का नॉलेज है, या इसीलिए आपको जो है मॉन्क्स की कंपनी में रहना ज़रूरी हो जाएगा। और इसीलिए जो है वो लोग ये संघ वगैरह ज्वाइन कर लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि संघ में अगर रहेंगे तो फिर वो आपका मॉन्क्स वगैरह की संगत में रह सकते हैं। दूसरा फैक्टर ये है। तीसरा, Many people entered Sanghas to become priest and teachers at Buddhism. कई लोग संघ इसलिए भी ज्वाइन करते थे ताकि वो यहाँ पर जो है प्रीस्ट और टीचर वगैरह बन सकें, और कई लोगों को जो है ज्ञान वगैरह बांटने में, कई लोगों को अपनी जो भी नॉलेज वगैरह वो शेयर करने में बहुत अच्छा लगता है, बहुत मज़ा आता है इस चीज़ में। इससे इसी से जो है वो ईश्वर के करीब महसूस करते हैं, ट्रांस की स्थिति में आ जाते हैं। तो अपना ये नॉलेज वगैरह शेयर करने के लिए, प्रीस्ट वगैरह बनने के लिए, भगवान बुद्ध के प्रति अपनी ज़िंदगी समर्पित करने के लिए कई लोग इसलिए भी जो है ज्वाइन किया करते थे। और इसके अलावा एक बहुत बड़ा फैक्टर ये था कि एक बार अगर आप संघ में आ गए, एक बार आप संघ में आ गए तो उसके बाद में फिर कोई भी इनइक्वालिटी वगैरह, चार वर्णों की व्यवस्था आपके ऊपर लागू नहीं होती थी। ये बहुत आप कह सकते हैं क्रांतिकारी विचार हुआ, हुआ करता था उस वक्त में। तो जितने भी लोग संघ में आ गए वो सबके सब इक्वल समझे जाते थे, और उनकी संघ में आने के पहले की जो सोशल आइडेंटिटी हुआ करती थी उसको उनको पूरी तरह छोड़ना होता था। आप मतलब वो जो चार वर्णों की व्यवस्था है, उस चार वर्णों की व्यवस्था में आप किस वर्ण में बिलोंग करते हैं और उसके अनुसार आपके आ, उसके अनुसार आपके मन में जो भी भाव वगैरह वो सबका त्याग आपको कर कर जो है संघ के अंदर एंटर करना होता था। उसके बिना आप संघ में एंटर नहीं कर सकते थे। एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत क्रांतिकारी विचार था कि आपको irrespective of your social identity equality मिल रही थी। चाहे तो इस पॉइंट को ऐड भी कर सकते हैं कि equality irrespective of social identity. Social identity के रिस्पेक्ट में बात नहीं की जा रही है, irrespective of the social identity equality की बात की जा रही है। तो इसके चलते जो है काफ़ी हद तक कहीं ना कहीं है कि अपने आप में बड़ा क्रांतिकारी विचार था, एक तरीके से लोगों को लिबरेट करने वाली बात थी। खास तौर पे वो समाज का हिस्सा जिसके जिसको काफ़ी हद तक जो है तिरस्कृत किया जा रहा था या जिसके साथ भेदभाव किया जा रहा था, उससे काफ़ी लोग जो हैं इसमें जुड़ जाते थे। इसके अलावा जो संघ का एनवायरनमेंट था वो अपने आप में डेमोक्रेटिक हुआ करता था, बड़ा लोकतांत्रिक हुआ करता था। उसमें किसी एक व्यक्ति के मन की नहीं चलती थी या कुछ लोग जो हैं मिलकर अपना सारे फैसले नहीं ले लेते थे। संघ में जो भी फैसले वगैरह लिए जाते थे वो वोटिंग वगैरह, पहले तो वो उसके ऊपर डिबेट और डिस्कशन होता था और उसके बेसिस पर अगर सब लोग मान गए तब तो ठीक है, अगर ऐसा नहीं होता तो फिर वोटिंग वगैरह करवाई जाती थी। वोटिंग वगैरह में जो है फिर उसके बाद में आप वोटिंग, हर एक आपके मॉन्क को, भिक्खु को या भिक्खुणी को एक वोट मिलता था, तो अपने वोटिंग वगैरह की मदद से फिर जो है संघ वाले अपना फैसला लिया करते थे। और तो इसके चलते कई लोगों को एक बात समझ में आई कि यार चाहे मेन आदमी हो, चाहे वो कितना ही आपका फेम, आप, आपका चीफ प्रीस्ट हो या फिर एक आप, आपका नया नया ज्वाइन किया हुआ भिक्खु हो, जब दोनों के पास में एक ही वोट है तो ये कहीं ना कहीं अपने आप में एक बहुत इंटरेस्टिंग बात लगी लोगों को कि इस लेवल तक की बराबरी जो है, इस लेवल तक की इक्वालिटी के बारे में तो सोचा नहीं जा सकता, इस लेवल की इक्वालिटी के बारे में तो जो है आपका तसव्वुर करना मुश्किल है, इसके बारे में तो एकदम आपका विचार लाना जो है मुश्किल है। उस ज़माने में जब आपका बड़े छोटे का बड़ा भेद था, उस वक्त में इतनी डेमोक्रेसी अगर आपको देखने को मिल रही है तो ये अपने आप में लोगों को अट्रैक्ट करने वाली चीज़ थी। और इसी के लिए लोग जो हैं काफ़ी बड़े लेवल पर इसके साथ में जुड़े, काफ़ी बड़े लेवल पर जो है लोगों ने संघ को ज्वाइन किया और बुद्धिज्म की बड़ी रैपिड ग्रोथ वगैरह भी फिर आपको देखने को मिलती है। नेक्स्ट जो अपना क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, तब उसके बारे में बात करते हैं। To what extent does knowledge of Buddhist literature help us help in understanding the sculpture at Sanchi. यानी कि सांची में जितने भी स्कल्पचर वगैरह आपको देखने को मिलते हैं, इनको समझने में, इनकी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा बेटर तरीके से करने में हमको बुद्धिस्ट लिटरेचर का नॉलेज कितना ज़्यादा हेल्पफुल है, या फिर हमें बुद्धिस्ट लिटरेचर की नॉलेज की मदद से कितनी मदद मिलती है सांची के स्कल्पचर्स को समझने में। सवाल यह है, अब हमको इसका जवाब देना है। तो इसका जवाब हम लोग इस तरह से बनाएंगे कि भाई बुद्धिस्ट लिटरेचर जो है हमको सांची के स्कल्पचर्स को इस इस तरीके से समझने में मदद करता है। और उसके बाद में हम लोग अब लिखना शुरू करेंगे। पहला तो ये कि नॉर्थन गेटवे की अगर आप बात करोगे तो वहां पर जो सीन वगैरह बनाया गया है, वहां पर जो पूरा के पूरे सीन की निकासी की गई है, एक नजर में अगर आपको बिल्कुल नॉलेज नहीं है आपको अगर बुद्धिस्ट लिटरेचर के बारे में या बुद्धिस्ट टेक्स्ट के बारे में, तो आपको ऐसा लगेगा कि कोई रूरल सीन है, उसमें आपको बाकायदा झोपड़ियां भी दिखाई जा रही हैं, आपको उसमें पेड़ वगैरह भी दिखाए जा रहे हैं। तो अगर कोई व्यक्ति लेमैन है, उसको अगर जानकारी नहीं है, उसको अगर नॉलेज नहीं है, तो उसके लिए जो है ये पूरी की पूरी जो साइट है ये अपने आप में एक रूरल सीन की तरह हो जाती है। मगर जो आदमी बुद्धिस्ट लिटरेचर पढ़कर आया है, जिसने आपका स्कल्पचर को आसान को ध्यान से पढ़ा है, वो एक बात समझ सकता है कि यहाँ पे जो सीन दिखाया जा रहा है वो एक कोई ऐसे ही आम जिंदगी का सीन नहीं है, वो वेसांतर जातक जो है उसका सीन है। बड़ा इंपॉर्टेंट है बात कि जिस आदमी को नहीं पता उसके लिए उसका कोई मूल्य नहीं है, जो वो सिर्फ सामने वाला जो है उसको देखेगा और उसको लगेगा कि कोई रूरल गांव का जो है सीन वगैरह ऐसी सामने वाला कोई आपका आर्टिस्ट है उसने बना दिया, ऐसा नहीं है। जब ध्यान से पढ़ते आप देखते हो उस कल्चर को, और अगर आपने टेक्स्ट पहले से पढ़ रखे हैं तब आपको समझ में आता है कि ये वेसांतर जातक जो है उसकी, ये उसका जो है सीन है, ये वेसांतर जातक का सीन जो है का जो है सीन डिपिक्ट किया गया है। इसमें एक कहानी है जो, जो एक जेनरस प्रिंस के बारे में, एक दानवीर राजा था उसके बारे में कहानी है, जिसने अपना सब कुछ जो है एक ब्राह्मण को दान दे दिया और उसके बाद में वो अपनी पत्नी और अपने बच्चों के साथ में जो है जंगल में चला गया तप वगैरह करने के लिए। तो अगर यहाँ सांची के आपके नॉर्थन गेटवे पे बने हुए सीन के बारे में आपको नॉलेज तभी लगा या इसके बारे में आप ये बात तभी पता कर पाए जब आपने स्क्रिप्चर को पढ़ा हुआ था, जब आपने बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स को पढ़ा हुआ था तभी जो है आप इस सीन को समझ पाए। अगर आप इस बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर को नहीं पढ़ते तो फिर आप इस सीन को नहीं समझ सकते थे। ये इंटरेस्टिंग बात है, अगर आपने बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर को नहीं पढ़ा होता तब आप इस सीन को शायद ना समझ पाते। तो यहां से भी जो है ये बात निकल कर आती है कि ये बड़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट बात हो जाती है कि जिस आदमी ने नहीं पढ़ा है उसके लिए वो एक रूरल सीन है, जिसने उसका एकदम केयरफुल एनालिसिस किया और जिसने आपके जातक और त्रिपिटक और बाकी सारे बुद्धिस्ट लिटरेचर को पढ़ा है उसके उसको समझ में आ जाएगा कि यार ये जो है वेसांतर जातक की बात की जा रही है। ठीक है जी। इसके बाद में अगला जो पॉइंट है, Art historians acquire familiarity with biographies of the Buddha in order to understand Buddhist culture. According to Buddha's biography, Buddha attained enlightenment while meditating under a tree. Many early sculptures show Buddha's presence through symbols such as empty seats, stupa and wheel. Such symbols can be understood only with the tradition of those who produced the work of arts. अब यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग बात जो निकल कर आती है, भगवान बुद्ध की एक से ज्यादा जो है आपको ऑटोबायोग्राफीज देखने को मिलती हैं, हेगियोग्राफीज वगैरह देखने को मिलती हैं, उनकी बायोग्राफीज आपको बहुत सारी देखने को मिलती हैं। हिस्टोरियंस करते क्या हैं कि भगवान बुद्ध की जिंदगी के बारे में ज्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग करने के लिए, ताकि वो बुद्धिस्ट कल्चर को ज्यादा बेहतर तरीके से समझ सकें, उसके लिए हिस्टोरियंस करते ये हैं, खासतौर पे आर्ट हिस्टोरियंस करते ये हैं, ये जितनी भी बायोग्राफीज वगैरह हैं वो इन सबको लाइन से पढ़ना शुरू करते हैं, वो इन सबको जो है डिटेल में पढ़ना शुरू करते हैं। अब इन बायोग्राफीज वगैरह को पढ़ के भगवान बुद्ध की जिंदगी के बारे में आपको नॉलेज मिल जाएगा, और कहीं ना कहीं भगवान बुद्ध की जिंदगी में जो बातें हुई हैं, स्तूप के ऊपर जो भी आपकी इंस्क्रिप्शंस वगैरह बनाए जा रहे हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं वो भगवान बुद्ध की जिंदगी से इंस्पायर्ड ही रहे होंगे। तो वो जानकारी जो आपको पहले से है भगवान बुद्ध की जिंदगी के बारे में, और वो स्कल्पचर वगैरह जो पूरे स्तूप के ऊपर बनाए गए हैं, दोनों के बीच में कंपेरिजन कर कर आप कुछ ना कुछ जो है निष्कर्ष पे पहुंच जाओगे, कुछ ना कुछ आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। एग्जाम्पल के लिए भगवान बुद्ध की कहानी से अपने को पता चलता है कि उनको जो एनलाइटनमेंट की प्राप्ति हुई थी, जो केवल ज्ञान मिला था, वो एक बोधि ट्री के नीचे आपको मेडिटेट करते हुए, ज्ञान लगा ध्यान लगाते हुए जो है उसकी प्राप्ति आपको हुई थी। अब कई सारे, अब खैर ये तो अब ये तो कहानी की बात हो गई, कई सारे जो आपके अर्ली बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स हैं उसमें भगवान बुद्ध की जो प्रेजेंस है वो एक मनुष्य के रूप में नहीं दिखाई जाती, उनको सिंबल्स के रूप में दिखाया जाता है। जैसे कहीं पर आपको एक पेड़ दिखा दिया जाएगा और उसके नीचे एक एम्प्टी सीट दिखा दी जाएगी जहां पे दो चरण पादुकाएं रखी हुई हैं। ये भगवान बुद्ध का प्रेजेंस दिखाया गया, ये इंडिकेटिंग है कि भगवान बुद्ध जो है वो मेडिटेट कर रहे हैं। स्तूप आपको दिखा दिया जाएगा, स्तूप का मतलब है कि भगवान बुद्ध जो है उसका उनका निर्माण हो चुका है। इसी तरीके से व्हील दिखा दिया जाएगा तो ये आपका जो पहला सरमन वगैरह दिया था उन्होंने उसके बारे में, या फिर धर्म या धर्म चक्र के बारे में जो है बातचीत वगैरह रहेगी। इस तरीके से जो अलग अलग सिंबल्स वगैरह हैं उनके अलग अलग इंडिकेशन निकल कर आते हैं। अब अगर आपने बुद्धिस्ट कल्चर को नहीं, अगर आपने बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स को नहीं पढ़ा है, अगर आपके पास में पहले से भगवान बुद्ध की जिंदगी, बायोग्राफी, उनके जीवन में घटी हुई प्रमुख घटनाओं का नॉलेज नहीं है, तब आपके लिए जो एम्प्टी सीट की फोटो है, ये स्तूप की फोटो और जो व्हील की फोटो है, इसका कोई मतलब नहीं रह जाता। मगर अगर आपको पहले से ज्ञान है तब ये बात आती है कि आप इसको आराम से पढ़कर समझ सकते हैं कि ये जो है बेसिकली उन लोगों के द्वारा बनाए गए हैं, उन आर्टिस्ट वगैरह के द्वारा बनाए गए हैं जिनको ट्रेडिशंस के बारे में पता था, जो जानते थे कि इन बातों का क्या मतलब है, और उन्होंने इन बातों को ध्यान में रखकर जो है इनको प्रोड्यूस किया है। तो एक चीज तो यह कि इसकी मदद से जो है अब आपको ज्यादा बेटर तरीके से भगवान बुद्ध की जिंदगी के बेसिस पर जो स्कल्पचर्स वगैरह बनाए हैं इसको समझने में मदद मिलती है। तीसरी बात यह कि अब अगर आपने इसको नहीं किया, अगर आपने स्कल्पचर्स को पढ़े बिना अगर आप बहुत तीस मार खां बन के अगर उतर गए तो फिर गलतियां क्या होंगी वो देखिए।
आपके मॉडर्न हिस्टोरियंस में अर्लीस्ट मॉडर्न हिस्टोरियन एक हुए हैं जिनका नाम है जेम्स फर्गुसन। वैसे तो एक अच्छे हिस्टोरियन रहे मगर हिंदुस्तान के रिस्पेक्ट में काफी गलतियां इनसे हो गई। उसकी वजह यह थी कि ये सांची को एक ऐसी जगह मानते थे जहां पर पेड़ों की और सांपों की पूजा होती है, ट्री और सरपेंट वर्शिप होता है। क्योंकि स्कल्पचर्स में कई जगहों पर आपको पेड़ और सांप देखने को मिले, तो उन्होंने उसके बेसिस पर यह मान लिया कि यार सांची जो है बेसिकली एक पुराना सेंटर रहा होगा जहां पर ट्री वर्शिप और सरपेंट वर्शिप हुआ करती रही होगी, जहां पे पेड़ों की पूजा होती रही होगी और सांपों की पूजा होती रही होगी। अब वो इस निष्कर्ष पर इसलिए पहुंचे क्योंकि उनको भगवान बुद्ध से रिलेटेड कोई लिटरेचर वगैरह उनको पता ही नहीं था। उन्होंने बुद्धिस्ट लिटरेचर नहीं पढ़ा, वो डायरेक्ट जो है अपना जो भी दूसरी जगहों पर काम किया होगा उसकी मदद से वो यहाँ पे पहुंच गए और सिर्फ चीजों को देखकर जो है समझने लगे, चीजों को जो है देखकर अनुमान लगाने की कोशिश करी। तो बुद्धिस्ट लिटरेचर बुद्धिस्ट लिटरेचर के बारे में ज्ञान नहीं होने के चलते, और उसमें भी इनकी भी गलती नहीं कह सकते आप, क्योंकि बुद्धिस्ट लिटरेचर में से मैक्सिमम जो बुद्धिस्ट लिटरेचर है इनके टाइम पीरियड तक ट्रांसलेट नहीं हुआ था। तो क्योंकि वो ट्रांसलेट नहीं हुआ था इनकी भाषाओं में, अंग्रेजी में और बाकी लैंग्वेज यूरोपियन लैंग्वेजेस में, इसलिए उसको पढ़ नहीं पाए। इन्होंने डायरेक्ट जाकर क्या किया, आपके जो भी इंस्क्रिप्शंस वगैरह उनको देखा और उसके बाद में उस कंक्लूजन पर पहुंचे कि ये जो है आपका एक ऐसी जगह थी जहां पे आपका सांप की पूजा होती थी, सरपेंट वर्शिप होती थी, सांपों की पूजा होती थी और पेड़ की पूजा होती थी या पेड़ों की पूजा होती थी। क्यों? क्योंकि आपको स्कल्पचर का नॉलेज, आपको स्क्रिप्चर्स का नॉलेज नहीं है, आप डायरेक्ट स्कल्पचर पढ़ने पहुंच गए, अपने इमेजेस जो है अपने पुराने ज्ञान की मदद से जो है जो आपने दूसरी जगहों पर अर्जित किया होगा, यूरोपियन ज्ञान की मदद से इन चीजों को समझने की कोशिश करी, तो इसलिए आप सही निष्कर्ष पर नहीं पहुंचोगे। तो ये जो है इस तरीके से हम लोग इन तीन पॉइंट्स की मदद से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि भैया ये वजूहात हैं, इसके चलते जो है स्कल्पचर्स की अंडरस्टैंडिंग के बिना, अगर आप स्क्रिप्चर्स की अंडरस्टैंडिंग के बिना अगर आप अगर आप सांची के स्कल्पचर को पढ़ोगे तो कहीं ना कहीं गलत निष्कर्ष पर निकलोगे। अब ये सवाल का जवाब इस तरह से देने के बाद में अपने को कुछ चीजों को हाईलाइट करना है। वेसांतर जातक को आपने जरूर जरूर से अंडरलाइन करना है, इसके ऊपर आपके एग्जामिनर की नजर जानी चाहिए। बाकी सारी चीजें आप करो ना करो, वेसांतर जातक जो है या वेसांतर जातका के ऊपर जो है सामने वाले की नजर जानी चाहिए। इसको अगर एक बार आपने हाईलाइट कर दिया और उसके ऊपर नजर गई उसकी, तो वो समझ जाएगा कि लड़का पढ़कर आया है। दूसरा आर्ट, ये आपका यहाँ पे बुद्धास बायोग्राफीज जो है इसके ऊपर आपने अंडरलाइन करना है, और ये तीन बातें, empty seat, stupa and wheel, इसको आपने अंडरलाइन करना है। अगर उसने पूरा आपका ये पढ़ने की जहमत नहीं भी उठाई, बुद्धास बायोग्राफी पे नजर गई उसकी और उसने एम्प्टी सीट, स्तूप और व्हील की ये तीन शब्द देख लिए, वो समझ जाएगा कि बच्चा लड़का जो है पढ़कर आया है। तीसरा, यहां पर आपने जेम्स फर्ग्यूसन का नाम अंडरलाइन करना है, tree and serpent worship underline करना है। ये आ, जो है आपने इसलिए कर, और ये आपने इसलिए करना है ताकि इस पर नजर जाएगी तो समझ जाएगा कि किसकी बात हो रही है और किस सेंस में हो रही है। अगर पूरा नहीं भी पढ़ेगा तो आ, फिर वही उसका जो ये जो लॉजिक है कि हाँ इसने पढ़ाई वगैरह करी है, उसके बेसिस पर वो आपको अच्छे मार्क्स वगैरह दे देगा। एक्सपीरियंस टीचर्स होते हैं, समझ जाते हैं कि किसने बकवास करी है और किसने जो है एक अच्छा जवाब बनाया। तो इस तरह से अपनी तरफ से अंडरलाइन कर दीजिए, बहुत है, और लास्ट में कंक्लूजन लिख दीजिए। तो इसलिए हम लोग यहाँ से कह सकते हैं कि बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स को पढ़े बिना सांची के स्कल्पचर्स को नहीं समझा जा सकता, या बेटर तरीके से अच्छे तरीके से समझने के लिए इनको पढ़ना जरूरी है। चले अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन।
तो क्वेश्चन नंबर सेवन में अब हमसे बोला गया है figure 4.32 and 4.33 are two scenes from Sanchi. अब यहाँ पर आपको दो फिगर बताए गए हैं, ये आपका फिगर 4.32 है और ये आपका फिगर 4.33 है। ये सांची से लिए गए दो सीन्स हैं, या सांची में जो स्कल्पचर वगैरह आपको देखने को मिलते हैं वहां से उठाए गए दो सीन्स हैं, ठीक है जी। Describe what you see in each of them. अब अपने को ये डिस्क्राइब करना है कि हम इन दोनों में क्या क्या चीजें देख पा रहे हैं। Focusing on the architecture, plants and animals and the activities. और हमारा जो फोकस होना चाहिए वो यहाँ पर जो आर्किटेक्चर है उसके ऊपर, जो प्लांट्स वगैरह हैं उसके ऊपर, जो एनिमल्स हैं उसके ऊपर, और जो एक्टिविटीज वगैरह दिखाई जा रही हैं उसके ऊपर होना चाहिए। Identify which one shows a rural scene and which one an urban scene. साथ ही साथ हमको यह भी आइडेंटिफाई करना है कि इन दोनों में से जो है किसमें आपको रूरल सीन देखने को मिलता है और किसमें आपको अर्बन सीन देखने को मिलता है। और अपने जो सवाल का जवाब है उसमें हमको जस्टिफिकेशन, आपका जो ये सवाल है इसके जो जवाब है उसमें हमको जस्टिफिकेशन भी देना है, अपनी जो भी बातें हम लोग यहाँ पे करेंगे। अब पूरा ये जो सवाल वगैरह है इसमें सबसे पहली और सबसे जरूरी चीज ये है कि हम लोग इन दोनों फोटोग्राफ्स को, ये जो स्कल्पचर्स की फोटोग्राफ दी गई है, जरा इनको ध्यान से देखें। ध्यान से देखने पर आपको यहाँ पर देखिए समझ में आता है कि यहाँ पे कुछ जानवर आपको देखने को मिल रहे हैं, कुछ लोग आपको देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे, और यहाँ कुछ आपके मकान वगैरह देखने को मिल रहे हैं, ठीक है जी। यही चीज़ यहाँ पर है, कुछ आपको मनुष्य यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, कुछ पिलर्स वगैरह बनी हुई हैं इस तरीके से, और यहाँ पर उसके ऊपर कुछ छतरी वगैरह ऐसी लगी हुई है। अब जरा दोनों को एनालाइज करिए। यहाँ पे एक भैंस का सिर आपको देखने को मिल रहा है, दो भैंसों के सिर, एक पेड़ देखने को मिल रहा है, ये एक ये मिट्टी से बना हुआ मकान और उसमें बैठा हुआ एक आदमी देखने को मिल रहा है। यहाँ पे एक स्त्री खड़ी हुई है, एक पुरुष उससे बात कर रहा है। यहाँ पर दो आपके बहेलिए खड़े हुए हैं, इनके हाथ में धनुष वगैरह है। तो कुछ हद तक ये जो है आपको गांव का सीन समझ में आ रहा है। यहाँ पे पिलर्स वगैरह लगे हुए हैं, उसके ऊपर छतरी वगैरह लगी है और लोग वगैरह बैठे हुए हैं। इनके जो ड्रेसेस वगैरह आपको देखने को देखने को समझ में आ रहे हैं, इससे लग रहा है कि यहाँ ये अर्बन इलाका है। ध्यान से देखेंगे एनसीईआरटी में ज्यादा अच्छे से आपको दिखेगा। यहाँ पर इन लोगों के सरों के ऊपर छतरियां ले लेके कुछ लोग जो है खड़े हुए हैं ताकि धूप वगैरह ना लगे। ये भी एक इंडिकेशन है कि ये शायद उनके नौकर वगैरह हैं, उनके दास हैं और उनकी मदद कर रहे हैं। तो ये एक आपको रूरल सीन समझ में आ रहा है और ये जो है आपका अर्बन सीन समझ में आ रहा है। तो अब जो है इसका इतना एनालिसिस करने के बाद में इसका जवाब हम लोग देना शुरू करेंगे। ये आपका फिगर 4.32 है और ये फिगर 4.33 है। चलें तो in both the figures we see depiction of a way of life. सवाल का जवाब आप किस तरह से देना शुरू करेंगे कि दोनों फोटोग्राफ्स में हमको क्या समझ में आ रहा है, जिंदगी जीने का एक तरीका डिपिक्ट किया जा रहा है, एक वे ऑफ लाइफ जो है उसको डिपिक्ट किया जा रहा है। फिगर 4.3 में हम लोग ये देखते हैं कि आपके एनिमल्स और प्लांट्स वगैरह जो है उसका आपको डिपिक्शन ज्यादा देखने को मिलता है। इंटरेस्टिंग बात है, ध्यान से सुनिएगा। फिगर 4.32 में क्या हो रहा है, यहाँ पर आपको कुछ जानवर देखने को मिल रहे हैं और एक खास एक अर्बन एक रूरल तरीके की वे ऑफ लाइफ देखने को मिल रही है। यहाँ तीन जानवर देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पर एक भैंस का सर, एक दूसरी भैंस का सर, एक पेड़ देखने को मिल रहा है, यहाँ पे कुछ इस तरीके के पेड़ पौधे लगे हुए हैं। तो ये सारी चीजें आपको ज्यादा देखने को मिल रही हैं। फिगर 4.32 में आपको क्या देखने को मिल रहा है, एनिमल्स और प्लांट्स का डिपिक्शन देखने को मिल रहा है।
The depiction of how houses are built in this figure are very rural in the depiction. अब जिस तरीके से इसमें आपके घर वगैरह बने हुए हैं वो मड के बने हुए दिख रहे हैं, ठीक है जी। जिस तरीके के इसमें घर वगैरह बने हुए हैं वो मड के बने हुए हैं और ये मड के बने हुए हाउसेस वगैरह के ऊपर आपका जो टैच वगैरह है या फिर जो भूस वगैरह होती है या या घास फूस होती है उसकी जो है आपने छत वगैरह बना के रखी है या रूफ वगैरह बना के रखी है। The way they are dressed one can deduce that they are farmers और और they are hunters. There is also a depiction of a man with a bow, he could be a hunter. अब यहां पर जिस तरीके से इन लोगों ने कपड़े वगैरह पहने हुए हैं इससे ये समझ में आता है कि इनमें से कुछ लोग या तो फार्मर्स हैं और कुछ लोग जो है हंटर्स हैं। इन दोनों के बारे में इस बात को कहा जा सकता है कि ये दोनों के दोनों जो है हंटर्स हैं। बाकी लोगों के बारे में ये कहा जा सकता है कि वो फार्मर्स वगैरह हैं। तो जिस तरह से ये कपड़े पहने हुए हैं उसके बेसिस पे डिडक्शन वगैरह निकल कर आता है कि या तो फार्मर्स हैं या हंटर्स हैं। साथ ही साथ एक डिपिक्शन आपको यहाँ पे जो एक आदमी का खास तौर पे क्लियर दिख रहा है जिसने हाथ में अपना जो है वो धनुष पकड़ा हुआ है, उसके बारे में तो निश्चित तौर पे कहा जा सकता है कि ये शायद कोई हंटर है। इस तरीके से हम लोग इसका जो है इस पर्टिकुलर जो फोटोग्राफ है या इस पर्टिकुलर कल्चर का अच्छा डिपिक्शन हम लोगों ने कर दिया है। इसके बेसिस पे हम लोग ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि ये एक रूरल वे ऑफ लाइफ है। अब जो दूसरा वाला है फिगर 4.33, एक बार फिर से देख लेते हैं, एक बार फिर से देख लेते हैं। ये वाला जो है फिगर है, अब इसको जो है अपने को स्टडी करना है। हाँ, तो स्टडी अपन ने पहले इसको कर लिया, देख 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 इसको अपन ने पहले लिया ही था, इसका जवाब देते हैं। In figure 4.33 we see a different depiction. इस फिगर में हम लोग एक अलग तरीके का डिपिक्शन देखते हैं जिसमें आर्किटेक्चर जो है एक टाउन की तरह दिख रहा है, एक टाउन जैसा आर्किटेक्चर जो है आपको समझ में आ रहा है। जो पिलर्स वगैरह बने हुए हैं और जो व्यक्ति वहां पे बैठे हुए हैं वो थोड़ा हाई स्टेटस के आपको देखने को मिल रहे हैं। उनके सर के ऊपर कोई जो है अम्ब्रेला लेकर चल रहा है। तो ये सारी चीजें बता रही हैं कहीं ना कहीं कि ये स्टेटस जो है इनका काफी ज्यादा हाई है। Plus the sculpture also shows as if the depiction is of a palace uh, adds its way of life. अब ध्यान से देखने पर एक मिनट के लिए आपको यह भी लगता है कि हो सकता है ये किसी पैलेस की या फिर किसी महल का जो है डिपिक्शन है। यहां तो साफ समझ में आ रहा है कि दूर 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 तक कोई महल नहीं है, मगर यहां पर जिस तरीके से पिलर्स हैं, छतरियां जिस तरह से बनी है, सर के ऊपर जो है आदमी एक छाता लेके खड़ा हुआ है, ये सारी चीजें कहीं ना कहीं डिपिक्शन ये भी बता रही है कि आदमी बड़ा हाई स्टेटस का है, या फिर इससे यह भी समझ में आ रहा है कि शायद ये जो है किसी पैलेस की बातचीत हो रही है, किसी आपका आ, किसी महल की का जो है डिपिक्शन वगैरह किया जा रहा है। तो we are able to see some people in their activities. इसके अलावा हम लोग ये भी देख रहे हैं कि कुछ लोग जो है अपनी कुछ एक्टिविटीज वगैरह में लगे हुए हैं। तो ये जो पूरा का पूरा एनालिसिस वगैरह है, इसकी मदद से हम लोग बहुत आसानी से, बहुत सेफली हम लोग ये बात प्रिज्यूम कर सकते हैं कि फिगर 4.32 यानी कि जो पहला वाला फिगर है वो बेसिकली आपको एक rural way of life predict कर रहा है या फिर डिपिक्ट कर रहा है, और फिगर 4.33 जो है वो आपको एक अर्बन वे ऑफ लाइफ जो है डिपिक्ट कर रहा है, एक अर्बन वे ऑफ लाइफ जो है उसमें समझ में आ रही है। तो ये निष्कर्ष जो फाइनल है वो क्या निकलेगा कि ये वाली जो कहानी है या फिर ये वाला जो डिपिक्शन है वो एक गांव की बात कर रहा है और ये वाली जो कहानी है वो एक शहर की या फिर एक अर्बन बातचीत जो है वो कर रहा है। इस तरीके से हम लोग ये फाइनल निष्कर्ष वगैरह निकाल सकते हैं। अब इस सवाल का जवाब देने के बाद में यहाँ पर जिन बातों को आपने हाईलाइट करना है वो देख लीजिए। सबसे पहले तो ये depiction of animals and plants, इसके बाद में how houses are built इसको, इसके बाद में houses are built of mud and the roof thatch इसको, एंड यहाँ पर जिस तरीके से आपने ड्रेस किया है उसको, और लास्ट में ये वाली जो लाइन है इसको जो है आपने अंडरलाइन कर देना है। इसमें जब आप आएंगे तो यहाँ पर the pillars and the person depicted, ये जो पिलर्स वाला हिस्सा है, the pillar and the person depicted, ये वाला seems to be of high status as there is someone carrying umbrella at the top of him. ये वाला पॉइंट पैलेस वाले पॉइंट, इसको आपने अंडरलाइन कर देना, एक्टिविटीज वाले को कर देना, और लास्ट वाला जो है कि इसको रूरल वे ऑफ लाइफ और ये अर्बन वे ऑफ लाइफ, इतना इतना जो है अंडरलाइन कर देना है, मोर देन इनफ है। इससे जो है आपको एक अच्छा सवाल का जवाब बनकर तैयार हो जाएगा। अब अगला आता है question number eight. Question number eight के बारे में बातचीत करते हैं। तो नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एट। इसमें पूछा गया है या इसमें बोला गया है discuss the development in sculpture and architecture associated with the rise of Vaishnavism and Shaivism. अब हमको क्या करना है, हमको शैविज्म और वैष्णविज्म यानी कि भगवान विष्णु और भगवान शिव की जो पूजा आराधनाएं शुरू हुई हैं, वैष्णव वैष्णविज्म का मतलब भगवान विष्णु की पूजा और शैविज्म का मतलब भगवान शिव की पूजा। जैसे जैसे भगवान विष्णु और भगवान शिव की पूजा पूजा बढ़ती चली गई, इसका और ज़्यादा प्रचार प्रसार होता चला गया, तो उसी के साथ में इनके जो मंदिर हैं उनका स्कल्पचर और उनका आर्किटेक्चर वगैरह जो है उसमें किस तरीके का डेवलपमेंट वगैरह आया है, वो चीज़ अब हमको जो है यहाँ पर एक्सप्लेन करनी है। तो इंटरेस्टिंग सवाल है कि दो चीज़ें पूछी गई हैं, भगवान विष्णु की जो पूजा है वैष्णविज्म और भगवान शिव की जो पूजा है शैविज्म। जैसे जैसे इन दोनों परंपराओं का विकास हुआ वैसे वैसे इनसे रिलेटेड जो मंदिर थे उन मंदिरों में किस तरीके से आर्किटेक्चर वगैरह जो है उसमें बदलाव आपको देखने को मिलता है और कैसे कैसे उसमें विकास होता चला जाता है, वो चीज़ आप एक्सप्लेन करिए। तो इसका जवाब हम लोग पहले तो वैष्णविज्म और शैविज्म के बारे में एक एक लाइन लिख देंगे, उसके बाद शुरू करेंगे। वैष्णविज्म और शैविज्म जो है वो हिंदू धर्म की या सनातन धर्म की दो ब्रांचेज हैं। इसमें जो वैष्णविज्म है उसमें भगवान विष्णु को चीफ डाइटी माना जाता है, डेटी माना जाता है और उनकी पूजा की जाती है। शैविज्म जो है इसमें भगवान शिव को जो है चीफ डेटी माना जाता है और इनकी पूजा की जाती है। दोनों के दोनों जो आपके ट्रेडिशंस हैं कहीं ना कहीं ये जो अर्ली भक्ति मूवमेंट्स हैं उसका पार्ट है। हालांकि इनकी पूजा आराधना उसके काफी पहले से हो रही है, मगर ये उसमें जो है काफी ज्यादा प्रचार प्रसार जो है इन, इनकी पूजा का हुआ था। तो दोनों जो आपके ये जो भक्ति शैविज्म है अगर वैष्णविज्म जो होगा, इनके प्रचार प्रसार में भक्ति मूवमेंट का बड़ा रोल रहा है। तो बोल दिया जाता है कि ट्रेडिशंस जो है ये दोनों के दोनों भक्ति मूवमेंट का पार्ट है। भक्ति मूवमेंट जो है बेसिकली क्या करती थी, भक्ति मूवमेंट एम्फेसाइज करता था कि भाई अपने ईश्वर के प्रति आपने प्रेम और डिवोशन का भाव रखना है। जो कर्म कांड है, जो रिचुअल्स हैं, वो सब एक तरफ रखो, अपने ईश्वर के प्रति आप एकदम जो है प्रेम के साथ में, डिवोशन के साथ में समर्पित हो जाओ। चाहे आप किसी तरीके के जो है क्रिया और बाकी सारे जो आपके कर्म कांड वगैरह है वो आप कर पाओ या ना कर पाओ, विधि वगैरह के साथ में पूजा अर्चना कर पाओ ना कर पाओ, डजेंट मैटर, मगर आपने प्यार से जो है ईश्वर के प्रति अपने आप को पूरी तरीके से डिवोट कर देना है। तो भक्ति मूवमेंट जो है इस पर्टिकुलर चीज के ऊपर एम्फेसिस वगैरह किया करता था कि लव और डिवोशन जो है of the devotee towards the God, that is the prime important thing पूरे के पूरे भक्ति भक्ति मूवमेंट का जो भी आपकी भक्ति मूवमेंट की जो पूरी कहानी है उसमें। अब ये जो ट्रेडिशन ट्रेडिशन था वैष्णविज्म का और शैविज्म का, जैसे जैसे ये बढ़ता चला गया वैसे वैसे इसने इनसे रिलेटेड जो मंदिर वगैरह बने और बाकी सारी चीजें जो बनी उसके आर्किटेक्चर को और उसके स्कल्पचर को जो है काफी ज्यादा इफेक्ट किया। टेम्पल्स वगैरह जो थे सबसे पहले तो डेवलप होना शुरू हुए। पहली चीज तो अब जो देखने को मिलती है कि आपके टेम्पल्स वगैरह जो हैं वो डेवलप होना शुरू हुए, जिसमें आपके देवताओं को स्थापित किया जाता था या उनका उनको विराज उनको विराजमान किया जाता था। शुरू शुरू में जो आपको शुरुआती टेम्पल देखने को मिलते हैं वो छोटे हुआ करते थे और सिंपल हुआ करते थे, वो बहुत बड़े टेम्पल्स नहीं हुआ करते थे। और जैसे अब आपका ये वाला टेम्पल है वो जनरली बहुत छोटा सा है और उसमें भी एक छोटा सा रूम हुआ करता था जिसमें आपकी मूर्ति रखी जाती थी और इसको बोला जाता था गर्भगृह। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसको एक छोटा सा आपका जो है एक टेम्पल जो है जनरली छोटा छोटे होते थे, स्मॉल होते थे, सिंपल होते थे और उसमें भी एक छोटा सा रूम होता था जिसमें आपके भगवान की मूर्ति रखी जाती थी, जिसको गर्भगृह या गर्भगृह कहा जाता है। ठीक है जी। बाद में ये धीरे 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 जो है आपका पूरा मंदिर का आर्किटेक्चर बढ़ने लगा। पहले जो चीज आपकी स्मॉल और सिंपल हुआ करती थी वो लैविश, कॉम्प्लिकेटेड या कॉम्प्लेक्स और ग्रैंडियर होती चली गई। तो धीरे धीरे फिर आपके जो है ये स्मॉल और सिंपल की जगह बड़े बड़े टॉल स्ट्रक्चर बिल्ड किए जाने लगे। गर्भ गर्भगृह जो है उसके आसपास, गर्भगृह अभी भी बहुत ज्यादा बड़ा नहीं बनाया गया, गर्भगृह जो है उसको अभी भी छोटा रखा गया, मगर उसके आसपास में आर्किटेक्चर वगैरह जो है उसको बड़ा किया जाने लगा। मतलब पहले अगर इस तरीके से एक मंदिर बनाया जा रहा है, उसमें छोटा सा गर्भगृह बनाया जा रहा है, तो अब उसके ऊपर इस तरीके से बड़े बड़े जो हैं आपके टॉल स्ट्रक्चर्स वगैरह बनाकर तैयार किए जाने लगे। और ये जो टॉल स्ट्रक्चर्स बनाए जाने लगे इनको क्या बोला गया, इनको बोला गया शिखर। ठीक है जी, इनको शिखर या शिखरा बोला जाना शुरू किया गया, इनको शिखर बोला जाना शुरू किया गया। अब साथ ही साथ इसके साथ में एक चीज और हुई कि जो मंदिरों की दीवारें हैं इनको कई सारे जो हैं अलग अलग तरीके के डेकोरेशंस वगैरह की मदद से सजा, सजाया जाने लगा। धीरे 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 जो टेम्पल बनाए जाने लगे उनमें बहुत बड़े बड़े एंट्रेंस बनाए जाने लगे। साथ साथ, साथ ही जो है उनके मंदिरों के साथ में गर्भगृह जो होते थे उसके साथ में आपने बड़े बड़े हॉल्स वगैरह बनाना शुरू कर दिए जिसमें आपके जो डिवोटीज वगैरह हैं वो बैठ सकें और कंफर्ट कंफर्टेबली जो है बैठ सकें। अब कई सारे आपके जो ये इस तरीके से जो है मंदिर वगैरह बनाए जाने लगे। अब कई लोगों ने जो है अपने इमेजिनेशन को और ज्यादा आगे बढ़ाया और इस तरीके के जो बड़े बड़े ग्रैंड टेम्पल्स वगैरह हुआ करते थे, कई सारे मंदिर पत्थरों को काट काट कर जो है बनाए गए। आप इस, या फिर इस तरह से कह सकता हूं कि जो आपकी आर्टिफिशियल केव्स वगैरह जो थी उनको काटा गया और उनको मंदिर बनाया गया। अब ये आर्टिफिशियल ट्रेड वगैरह, ये जो आपका ट्रेडिशन था कि आप एक एक पहाड़ को काट के उसके अंदर एक केव बनाओगे और उसमें पूजा आराधना और ये सब करोगे, ये काफी वक्त से चला आ रहा था। खास तौर पे एक सेक्ट हुआ करता था सम्राट अशोक के वक्त में, उनका नाम था आजीविका। उन लोगों ने जो है इस पर्टिकुलर चीज को बहुत बढ़ावा दिया था कि एक आपने पूरा का पूरा पहाड़ काटा, उसके अंदर आपने जो है एक गुफा बनाई आर्टिफिशियल और उसमें जो है आप रह रहे हो, पूजा आराधना कर रहे हो। मगर अब ये ये इसमें होता ये था कि बहुत छोटी छोटी और सिंपल गुफाएं काटी जाती थी। अब ये हुआ कि पूरे के पूरे पहाड़ काटना शुरू कर दिए और उसकी जगह पे आपने मंदिर, पूरे के पूरे मंदिर जो है बनाना शुरू कर दिए। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपको देखने को मिलता है कैलाशनाथ टेम्पल, जो आठवीं शताब्दी के आसपास में जो है बनाकर तैयार किया गया था। ये टेम्पल पूरा का पूरा एक पहाड़ आपने ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा पहाड़ काट डाला और उसकी मदद से जो है आपने एक मंदिर बनाकर तैयार किया है। ये मतलब दुनिया में आज तक लोगों को पता नहीं कि कैसे हो पाया, किस तरीके से जो है इस काम को किया गया था। ये अपने आप में मतलब दुनिया का एक अजूबा है। कभी मौका लगे तो ये मंदिर देखना जरूर जाइएगा। इसको एक पूरे पहाड़ से जो है काट कर तैयार किया गया है, सिंगल पीस ऑफ रॉक से बनाया गया है। इसकी खासियत क्या है, लेट से ये आपका पहाड़ है तो इसको मंदिर नीचे से ऊपर की तरफ में नहीं काटा गया, मंदिर को ऊपर से लेकर नीचे की तरफ में काटा गया है। और मजे की बात यह कि एक गलत कट लगता है तो फिर आप ये कोई पेपर के ऊपर ड्राइंग तो हो नहीं रही कि आप रबर से मिटा लोगे, तो आपकी पूरी जो है वो शिला खराब हो जाती है, उसका फिर वो उस तरीके से शेप निकल कर नहीं आता। मगर यहाँ पर आप क्या बोला जाए, ये जिस तरीके के जो आपके जिन लोगों ने इस पत्थर को काटा था उन्होंने इतना ज्यादा जो है फाइन तरीके से इसको किया है कि एक जगह भी आपको जो है सिमेट्री वगैरह में गलती समझ में नहीं आती है। बहुत बढ़िया तरीके से बनाया गया ये मंदिर है। तो ये आप कह सकते हैं कि टेम्पल वगैरह जो पूरा बनाया गया है, टेम्पल आर्किटेक्चर आठवीं शताब्दी या नवीं शताब्दी आते आते अपने चरम पर पहुंच गया था। There is a copper plate inscription at the temple of Ellora wherein the sculptor exclaims how did I make it. तो इनफैक्ट अब इस तरीके के शानदार मंदिर बनने लगे थे कि कई जगहों पर आपके जो बनाने वाले हैं वो तक आश्चर्यचकित हो जा रहे हैं कि आखिर मैंने ये काम कर कैसे दिया। खासतौर पे आपको एलोरा वगैरह में एक कॉपर के ऊपर बनी हुई प्रशस्ति देखने को मिलती है जिसमें बनाना वाला खुद लिख रहा है कि यार मुझे नहीं पता मैंने कैसे बना दिया। कई बार इसको इसलिए ये इसके पीछे की वजह यह रहती थी, इस तरीके के खतरनाक किस्म के जो शानदार मंदिर बनकर तैयार हुए हैं, इस तरीके की आर्किटेक्चर का जो का जो लेवल आपको देखने को मिला इतना अच्छा आपको इसलिए भी चीजें देखने को मिलती थी क्योंकि सामने वाला जो है एक तरीके से भक्ति में डूबा हुआ है, जो स्कल्पचर बनाने वाला बंदा है वो एकदम भक्ति में डूबा हुआ और एक एकदम भक्ति में डूब कर जो है वो सारे के सारे काम कर रहा है। तो sculpture was yet another way of expression. Deities were given many shapes and forms in the sculpture. Shiva has been shown in the form of linga. Many deities had shown in different forms, sometimes grotesque. Uh, there were also combination of man and animal forms. तो इसके अलावा अब ये मंदिरों के अलावा जो है कई बार आपके जो स्कल्पचर्स बनाए जाते थे वो भी ईश्वर के प्रति अपनी श्रद्धा दिखाने का एक तरीका था। आप ये भी जो है अपना एक डिवोशन बताने का या फिर अपने डिवोशन को एक्सप्रेस करने का एक मेथड हुआ करता था। जैसे कई सारे आपके जो डेटीज हैं, ईश्वर जो हैं या भगवान जो है, उनको कई सारे अलग अलग तरीके के शेप्स और फॉर्म्स दिए जाते थे स्कल्पचर में। जैसे भगवान शिव जो है उनको शिवलिंग के फॉर्म में भी पूजा जाता है और उनकी तस्वीर की भी जो है पूजा वगैरह की जाती है। कई सारे आपके जो डेटीज हुआ करते थे उनके अलग अलग जो है आपके फॉर्म्स वगैरह बनाए जाते थे। ग्रोटेस्क वगैरह भी आपको जो है देखने के लिए मिलते थे कि एक पूरा पत्थर वगैरह जो है काट कर आपने एक स्कल्पचर तैयार किया है। और कई बार आपको मैन और एनिमल फॉर्म्स के कॉम्बिनेशन भी देखने को मिलते थे। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हो कि इंसान की जो इमेजिनेशन थी और जो कला थी और जो डिवोशन थी, वो सारी चीजें जो है मिलती चली जा रही थी और उसके नतीजे में जो है इस तरीके का स्कल्पचर और आर्किटेक्चर निकल कर आया along with the rise of Shaivism and Vaishnavism. अब ये तो आपका सवाल का जवाब बनकर तैयार हुआ। अब इस सवाल के जवाब में किन किन चीजों को हाईलाइट करना है जिनकी तरफ एग्जामिनर का ध्यान जाए ही जाए, उसके तरफ बारे में हम लोग बातचीत करते हैं। ये वाली लाइन जो है आपने पूरी पूरी अंडरलाइन कर देनी है ताकि सामने वाला समझ जाए कि आपको वैष्णविज्म के बारे में पता है। इसी तरह से आपने ये पूरी पूरी लाइन अंडरलाइन कर देनी है ताकि सामने वाले को पता चल जाए कि आपको वैष्णव शैविज्म के बारे में पता है और आप ये भक्ति मूवमेंट के बारे में भी जानते हैं। भक्ति मूवमेंट में यहाँ पे love and devotion of the devotee to the god, इस चीज को आपने अंडरलाइन कर देना है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं तो इसमें ये वाली लाइन की initial temples were small and simple, ये पूरी की पूरी लाइन जो है इसने आप, इसको आपने अंडरलाइन करना है। फिर ये गर्भगृह जो है इसको आपने अंडरलाइन करना है। शिखर जो शब्द है इसको आपने अंडरलाइन करना है। इतना करने के बाद में, ए, इतना कर, ये करने के बाद में ये वाली जो लाइन है कि कई सारे सून जो है temples were built that had huge entrance halls and for the comfort of the visitor, इस लाइन को जो है आपने अंडरलाइन कर देना है। ये पूरी पूरी लाइन एग्जामिनर को पढ़नी चाहिए। इसके बाद में ये वाली लाइन की मैंने carved out of the rocks, इसको आपने अंडरलाइन कर देना है। ठीक है जी, आजीविका को अंडरलाइन करना है, रायन ऑफ अशोका इसको अंडरलाइन कर देना है। ये पूरी पूरी लाइन अंडरलाइन करनी है आपका rock cut temple in the Kailash Nath temple, in the Kailash Nath temple of the eighth century, ये हो गया। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपको ये ग्रोटेस्क वर्ड जो है इसको अंडरलाइन कर देना है, ये इसको अंडरलाइन कर देना है, वे ऑफ एक्सप्रेशन एंड ये वाली लाइन इसको अंडरलाइन कर देना है, मैन एंड एनिमल फॉर्म, इतना जो है आपने अंडरलाइन कर कर आगे बढ़ना है। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस तरीके से आपका ये सवाल का जवाब जो अच्छा बनकर तैयार हो जाएगा, इसमें फिर पूरे से पूरे अच्छे से अच्छे मार्क्स मिलने की संभावना बनेगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में अब इन्होंने हमसे पूछा है discuss how and why were stupas built. दो सवाल पूछे गए हैं। पहले तो ये बताओ कि स्तूपा कैसे, स्तूप कैसे बनाए जाते थे और बनाए क्यों जाते थे, फिर ये बताओ कैसे बनाए जाते थे और क्यों बनाए जाते थे। दो सवालों का जवाब देना है, how and why stupas were built. तो इसका जवाब हम लोग इस तरह से देना शुरू करेंगे कि भाई स्तूप जो है या स्तूपास जो थे ये उनको बनाने के लिए जो डोनेशन आपको मिला करता था उसकी उसकी मदद से जो है बनाया जाता था इनको। आप जैसे शतावना राजा हो गए, इस तरीके के जो बड़े बड़े आपके किंग हो गए, आपके जो वेल्थी पर्सन्स हो गए, इसके अलावा जो आपके मर्चेंट्स वगैरह की गिल्ड हो गई, आर्टिसंस वगैरह हो गए, कई बार आपके जो मॉन्क्स वगैरह हो गए, कॉमन लोग हो गए, नन्स हो गए, ये सब लोग डोनेशंस दिया करते थे और इन सबके डोनेशन वगैरह की मदद से जो पैसा मिला करता था उसकी मदद से स्तूप को बनाया जाता था। या फिर अगर पहले से कोई स्तूप बना हुआ है तो उसका फिर डेकोरेशन करना और उसके आसपास में और कंस्ट्रक्शन वगैरह करना, ये सारा का सारा काम किया जाता था। आप अपने को जो रिकॉर्ड्स वगैरह देखने को मिलते हैं डोनेशन के, उससे ये समझ में आता है कि भाई ना सिर्फ आपका बिल्डिंग के लिए मगर आपके इसके डेकोरेशन वगैरह के लिए, रेलिंग्स बनाने के लिए, इसके आसपास पिलर्स वगैरह खड़ा करने के लिए, हर चीज में जो है डोनेशन वगैरह लिया जा, लिया जाता था। डोनेशन वगैरह में जो पैसा मिला उसकी मदद से काम होता था। बस वही लिखा है, we find records of donation that were made for building and decorating the stupas on the Railings and the pillars of the stupas, तो इनकी जो रेलिंग्स और पिलर्स हैं उस पर बाकायदा आपको इसके डोनेशन के रिकॉर्ड भी देखने को मिलते हैं। अब स्तूप कुछ इस तरीके का जो है आपको देखने को मिलता था। ये इसका फ्रंट व्यू है, वो उसका टॉप व्यू है। इसमें जो अलग अलग इसके पार्ट्स वगैरह हैं ये तो बताने की जरूरत नहीं है, मगर आप इस तरह से स्तूप की डिजाइन अगर थोड़ा बना दोगे तो कहीं ना कहीं एक एडवांटेज मिल जाएगा, एक आध नंबर वो या दो नंबर आपको एक्स्ट्रा दे देगा। अब the inscriptions also mention the name of hundreds of donors and sometimes the name of the places from where they came, their occupation and name of the relatives as well. अब ये जो इंस्क्रिप्शंस हैं जिस पर आपको डोनेशन का रिकॉर्ड देखने को मिलता है, इस पर आपको कई सौ हजार लोग जो हैं उनके नाम देखने को मिलते हैं। कई बार उन, उन जगहों के नाम भी आपको देखने को मिलते हैं जहां से ये लोग लेकर, यहाँ जहां से ये लोग आए थे, और इनके ऑक्यूपेशन वगैरह जो है, इनके रिलेटिव्स के नाम, ये सारी चीजें भी जो है आपको देखने को मिलती हैं। एग्जाम्पल के लिए जो सांची का एक गेटवे है, इसके ऊपर आपको जो आइवरी वर्कर्स का वर्क का काम करने वाला जो गिल्ड था उनके द्वारा जो डोनेशन वगैरह किया गया था उसका रिकॉर्ड देखने को मिलता है। तो कुल मिलाकर अपने को एक बात समझ में आ जाती है कि इसको किस तरीके से बनाया जाता था। सिंपल सी बात है, डोनेशन से पैसा इकट्ठा होता था और उसकी मदद से जो है स्तूपों का निर्माण किया जाए किया जाता था। Stupas were regarded as sacred place and the relics of Buddha, that is the bodily remains or the objects used by him were buried here. अब स्तूप इसलिए इंपॉर्टेंट होते थे, इनको बनाने बनाने का काम इसलिए किया जाता था ताकि बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार हो सके और स्तूप को पवित्र माना जाता। तो उसकी वजह यह थी, या इनको सेक्रेड प्लेस मानने की वजह यह थी कि या तो यहां पर आपको भगवान बुद्ध की जो शरीर के हिस्से हैं, रेलिक्स वगैरह जो हैं, वो यहां पर आपको इनको जो है या तो उनको जो है यहां पर बरी किया जाता था, या उनके जो बॉडीली रिमेन्स थे उसके अलावा जो चीजें वो इस्तेमाल किया करते थे, जो चरण पादुका वो पहनते थे, जो माला वो पहना करते थे, जो कमंडल इस्तेमाल करते थे, जो कपड़े वगैरह इस्तेमाल करते थे उसका थोड़ा सा टुकड़ा वगैरह, इस तरीके की चीजें वगैरह जो है यहां पर बरी की जाती थी। अब ये जो मोन्ड्स वगैरह थे इन्हीं को स्तूप बोला जाता था। बात को समझिएगा, ये एक जमीन है, जमीन पर आपने जो है भगवान बुद्ध के रेलिक्स वगैरह या किसी चीज को अगर आपने बरी कर दिया और उसके आसपास आपने एक ये मोन्ड जैसा कोई स्ट्रक्चर बना दिया, इसी को जो है स्तूप बोला जाता था और पवित्र माना जाता था। अब हालांकि ये जो ट्रेडिशन था स्तूप वगैरह बनाने का, ये भगवान बुद्ध के काफी पहले से जो है इसके बारे में, ये काफी पहले से जो है एग्जिस्टेंस में था। ये ट्रेडिशन जो है स्तूप बनाने का, ये प्री बुद्धिस्ट है, ये बौद्धों के साथ में शुरू नहीं हुआ। मगर इसका जो इसको फेमस करने का जो काम है ये, या फिर इसको इस तरह से बोल सकते हैं कि इसने जो पॉपुलैरिटी अटेन करी है वो भगवान बुद्ध और भगवान और बुद्धिज्म जो है उसके प्रचार प्रसार के साथ में ही की है। और आज स्तूप को जो है बेसिकली बुद्धिज्म या भगवान बुद्ध का एम्बलेम मान लिया जाता है या मान लिया गया है। जहां पे आपको स्तूप देखने को मिलता है आपके दिमाग में पहली बात बौद्ध धर्म ही आती है, मगर इसका यह मतलब नहीं है कि स्तूप की डिजाइन और इस तरह से बनाओगे ये सारी चीजें भगवान बुद्ध ने बताई थी या डिक्टेट करी थी या उनके बाद किसी ने जो है बताई अनुयायी वगैरह ने, ये पहले से चला आ रहा है, बाद में इसको फेमस किया या प्रचार प्रसार किया और ज्यादा डेवलपमेंट और एडवांसमेंट जो है ये आपका बौद्ध धर्म आने के बाद में हुआ है। अब स्कॉलर्स वगैरह जो हैं उनको अशोक वंदना नाम का एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट मिला है, जिसमें सम्राट अशोक ने जो है भगवान बुद्ध के शरीर के जो पार्ट्स वगैरह थे, जो रेलिक्स वगैरह थे, जो अस्थियां वगैरह थी, इनका थोड़ा थोड़ा पोर्शन जो है पूरे देश में भिजवाया और ऑर्डर किया कि हर एक इंपॉर्टेंट टाउन में जो है रेलिक्स वगैरह के ऊपर ये जो अस्थियां या उसका जो राख वगैरह है भगवान बुद्ध के शरीर की, उसके उसको उसके ऊपर जो है आपके मोल्ड्स वगैरह बनवाए जाएं, स्तूप वगैरह बनवाए जाएं। तो second century before common era आते आते अपने को ये देखने को मिलता है कि जो बड़े बड़े इंपॉर्टेंट शहर थे या फिर वहां पर और काफी सारी जगहों पर आपको स्तूप देखने को मिलने लगते हैं। काफी बड़े बड़े स्तूप भी बनाए गए इंपॉर्टेंट जगहों पे, बारूद में, सांची में, सारनाथ में काफी बड़े बड़े स्तूप वगैरह जो है बनाए गए। बाकी जगहों पर तो खैर इतनी अच्छी स्थिति में नहीं है, सांची का स्तूप जो है वो अच्छे से प्रिजर्व करके रखा हुआ है, इसलिए हमको ज्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग वगैरह जो है यहां पर सांची के स्तूप से देखने के लिए मिलती है। तो इस तरीके से जो है इसका एक अच्छा जवाब अपना बनकर तैयार होगा। Next question and last question for today's session. On an outline world map, mark the areas to which Buddhism spread. Trace the land and sea routes from the subcontinent to these areas. एक आपको एक मैप लेना है, वर्ल्ड मैप लेना है, उस पर उन एरियाज को मार्क करना है जहां पे बुद्धिज्म जो है स्प्रेड किया था। Trace the land and the sea route from the subcontinent to these areas. दूसरा काम ये करना है कि इन एरियाज तक जाने वाला लैंड रूट और सी रूट जो है वो ट्रेस करना है। तो ये तो अपन ने वर्ल्ड वर्ल्ड मैप ले लिया। अब बुद्धिज्म जिन जिन मेन मेन जगहों पर पहुंचा मैं इनको मार्क कर देता हूं। एक तो इंडिया में जो है इसका जन्म हुआ और इंडिया इंडिया में जो है ये रहा। दूसरा ये श्रीलंका पहुंच गया, तीसरा ये आपका अफगानिस्तान पहुंच गया, या नेपाल वगैरह तक गया, या आपका सेंट्रल एशिया वगैरह में गया। ये आपका सेंट्रल एशिया तो नहीं, इंडिया का जो नॉर्थ के इलाके वगैरह हैं, तिब्बत वगैरह वहां पहुंच गया, सेंट्रल एशिया में पहुंच गया, चाइना में पहुंच गया, जापान में पहुंच गया, साउथ ईस्ट एशिया में पहुंच गया, मलेशिया वगैरह, वियतनाम, इन सारे इलाकों में जो है बुद्धिज्म पहुंचा है। तो दो मेन मार्ग जिनकी मदद से बुद्धिज्म इन जगहों तक पहुंचा, एक तो आपके जो समुद्री रास्ते हैं इनकी मदद से, और दूसरा जो जमीनी रास्ते हैं इनकी मदद से जो है बुद्धिज्म फैला है। तो इस सवाल का भी जो जवाब है बहुत आसानी से दिया जा सकता है। दो चीजें पूछी हैं वर्ल्ड मैप के ऊपर, एक तो ये मार्क कर दो कि बौद्ध धर्म कहां कहां तक फैला था, दूसरी बात ये बता दो कि पहुंचा कैसे था, जो आपका जमीनी रास्ता था और जो आपका समुद्री रास्ता था वो बता दो। तो सबसे पहले तो वन नंबर पर आपको मार्क करना पड़ेगा इंडिया को, दो नंबर पर आपको मार्क करना पड़ेगा नेपाल को, तीन नंबर पर अफगानिस्तान और आपका जो उसके आसपास का इलाका है उसको, चौथे नंबर पर तिब्बत, इसके बाद में आपका पांचवें नंबर पे जापान, छठे नंबर पे चाइना और मंगोलिया, सातवें नंबर पर आप जो है मलेशिया, वियतनाम इनको कर सकते हो, आठवें नंबर पर आप श्रीलंका को कर सकते हो। इस तरीके से जो है आ, और नवें नंबर पर चाहो तो इंडोनेशिया को कर लीजिए। इस तरीके से जो है बौद्ध धर्म का यहाँ यहाँ प्रचार प्रसार हुआ था। दूसरी चीज ये कि आपको रूट्स वगैरह बनाने हैं तो ये तो खैर जमीनी रास्तों से ही फैला है यहाँ पर, तो ये पूरी जगहों पर जो है जमीनी रास्तों से गया है, यहाँ पर भी आप यहाँ पर समुद्री रास्तों से पहुंचा है। इस तरीके से ये दो लाइन चीजें आप कर दीजिए, इस तरीके से आपका जो है एक अच्छा जवाब बनकर तैयार हो जाएगा। और इसी के साथ में अपना क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो भी समाप्त हो जाएगा। और इसी के साथ में अपने जो क्वेश्चन आंसर्स हैं एनसीईआरटी सोल्यूशन के वो भी यहां पर खत्म होते हैं। चलें आगे बढ़ते हैं।
So with this we come to end of today's session. आज का सत्र जो है अपना यहीं पर समाप्त होता है। नेक्स्ट सेशन में अब अपन लोग चैप्टर नंबर फिफ्थ या थीम नंबर फिफ्थ या फिर यूं बोलूं कि अपनी जो दूसरी किताब है उसका जो पहला चैप्टर या पहली थीम है उसके बारे में अपन लोग through the eyes of the travellers उसका नाम है, उसके जो NCERT Solutions वगैरह हैं उसको डिस्कस करेंगे। मगर वो सारी की सारी बातचीत नेक्स्ट सेशन में। आज का जो सत्र है इसको हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। एंड करने के पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, जैसा कि मैंने सेशन की शुरुआत में कहा था कि Magnet Brains पर सारा quality educational content exclusively hundred percent free of cost आपको अवेलेबल करवाया जाता है। तो ये कंटेंट आप चाहें तो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं, इसको चाहें तो आप हमारी वेबसाइट पर देख सकते हैं, चाहें तो आप इसको हमारा ऐप डाउनलोड कर कर उस पर देख सकते हैं। वहाँ पर आप ये सारा का सारा content exclusively free of cost access कर पाएंगे। ये आपके मोबाइल फ़ोन पर भी चल जाएगा, ये टैबलेट पर भी चल जाएगा और ये आपके पीसी पर भी चल जाएगा। इसके अलावा आपको नोट्स वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी तो वो नोट्स वगैरह भी जो है आपको बुक्स के फॉर्म में या फिर हार्ड कॉपी के फॉर्म में और सॉफ्ट कॉपी यानी कि ई बुक्स के फॉर्म में अवेलेबल करवाए जाते हैं। इनके लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन में, आप इनको वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। तो जितना हो सके इनका फ़ायदा उठाएं, जितना हो सके इनको देखें, जितना हो सके इनकी मदद से अपने प्रिपरेशन को एनहांस करें, सफलता और तरक्की के रास्ते पर आगे चलते रहें एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहें Magnet Brains के साथ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखें, खुश रहें, पॉजिटिव रहें। Thank you, जय हिंद।